Hello guys, this is Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। दोस्तों तड़कता भड़कता टॉपिक लेके आ गया हूं, what is politics an introduction to political theory. BA program में हो या B.A Political Science Honours में हो, फ़र्स्ट सेमेस्टर में हो, तो आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। मैं दोस्तों फटाफट लाइव क्लासेस आपको पता है कि रोजाना लेने वाला हूं। आठ बज के कुछ मिनट हो चुका है, समय आठ बजे का था। चलिए सर फटाफट आ जाइए, वरना क्लासेस हो जाएगी स्टार्ट, कोई छूट ना जाए। जल्दी दोस्तों फटाफट आ जाइए, फटाफट आ जाइए, फटाफट क्लास करेंगे स्टार्ट। B.A Political Science यानी कि B.A Program में हो या ऑनर्स में हो, chapter first what is politics या what is political theory या an introduction to political theory, कुछ भी कह लो, चैप्टर फर्स्ट होने वाला है। अगर आप बीए यानी कि डीयू से कर रहे हो, अरे भाई या इग्नू से कर रहे हो, या किस भारत के तमाम किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हो, अगर आपके सिलेबस में ये टॉपिक है तो वीडियो आपके लिए है। जान के दोस्तों आश्चर्य होगा कि जो बच्चे एनुअल्स के अंदर पढ़ रहे हैं उनको भी ये टॉपिक पढ़ना होता है, तो आप भी पढ़े ये टॉपिक, तो ये टॉपिक सभी के लिए है, ठीक है। बिल्कुल अंकित कुमार जी कह रहे भाई इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना, भाई दोनों मीडियम के लिए मैं क्लास लेने वाला हूँ, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों ही बच्चों को बताने वाला हूँ आज, ठीक है। चलिए चलिए वेरी गुड, फटाफट एक बार सारे ज्वाइन हो जाओ जल्दी। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग जी। चलिए फटाफट आ जाओ और जल्दी से एक बार कमेंट में आके मुझे बता दो कि कैसी मतलब मेरी वॉइस कैसे आ रही है, क्वालिटीज कैसी दिख रही है वीडियोस की, एंड और एक बार प्यारा सा लाइक ठोक दो जल्दी, जबरदस्त लाइक ठोक दो, मेरी शक्ति बढ़ जाएगी। बिल्कुल बिल्कुल धर्मेंद्र धर्मेंद्र जी हिंदी में ही पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो। बिल्कुल बिल्कुल देखो आज से देखो क्लासेस आज से स्टार्ट है, चैप्टर फर्स्ट है, रोजाना क्लासेस होगी। मैंने आपको क्या कहा था, क्लासेस रोजाना लूंगा, जो कमिटमेंट कर रहा हूँ क्लासेस रोजाना होगी, ठीक है। एक बार जल्दी फटाफट आ जाओ, मैं फटाफट क्लासेस को स्टार्ट कर दूंगा। मैं मैं चलिए आवाज भी बहुत बहुत बढ़िया, क्वालिटी बहुत बढ़िया। अरे क्वालिटी आवाज आई क्यों नहीं, सेटअप इतना भयंकर तैयार कर रखा है आपके लिए। चलिए देखो चैप्टर फर्स्ट है what is politics या what is political theory या an introduction to political theory. Chapter first होने वाला B.A Program में हो, B.A Political Science Honours में हो, सेमेस्टर फर्स्ट यानी कि फर्स्ट ईयर के अंदर। क्लासेस हमारी लाइव लग रही है, यानी कि लाइव क्लासेस हैं। आप लाइव मेरे को चैट कर सकते हो और जो चाहो वो पूछ सकते हो जब मैं क्लासेस में पढ़ा दूंगा। तो एक बार याद रहे, पहले मैं टॉपिक को डिस्कस करूंगा, पहले समझाऊंगा, देन उसके बाद आपसे पूछूंगा। सब कुछ क्लियर हो गया? क्यों? क्योंकि भाई लाइव क्लास है। लाइव क्लास का मतलब तब आता है जब टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में दिल का दिल रिश्ता हो जाता है, दिल के दिल से रिश्ता पूरा बैठ जाता है, ठीक है। चलिए फटाफट क्लासेस सब सब्जेक्ट की होती है यहाँ पर, टेंशन मत ले, ठीक है। यानी कि राजनीति क्या है, टॉपिक यह है। ऐसे जो बच्चे B.A Program के अंदर है उनमें क्या होगा, उनमें फर्स्ट चैप्टर होगा राजनीतिक सिद्धांत क्या है और इसकी प्रासंगिकता, इसकी प्रासंगिकता यानी कि रिलेवेंस बताऊं।
प्रोग्राम वाले बच्चों की। और जो ऑनर्स में है उनमें होता है what is politics and theorising the politics, यानी कि राजनीति का सिद्धांतिकरण, ये होता है उनका फ़र्स्ट चैप्टर। लेकिन इन सभी टॉपिक को समझने से पहले जो आपके एग्जाम में सबसे पहला क्वेश्चन आता है, है ना, वो आता है what is politics, राजनीति क्या, क्या है, चाहे आप ऑनर्स में हो या प्रोग्राम में हो, तो आपको ये समझना होगा इस चैप्टर में से, यानी कि एक ना एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आना ही आना है। क्वेश्चन कौन सा आएगा, कैसे आएगा, ये भी बताऊंगा आपको। पहले आपको ये बता दूंगा चैप्टर में क्या है, किस तरीके से आपको समझना है। आपको दोस्तों जानकर आश्चर्य होगा कि इस टॉपिक्स पे मैंने तमाम कितनी सारी वीडियोस बना रखी है, आप उसको जरूर देखना। लेकिन क्लास ये लाइव इसलिए ले रहा हूँ कि लाइव सेटअप पूरा तैयार हो चुका है, अब मैं आपको लाइव पढ़ाने वाला हूँ इसलिए, ठीक है। तो तमाम भारत के बच्चे लाइव क्लासेस का लुत्फ उठाए, मजे ले। आपके समय में इतना बड़ा भयंकर सेटअप तैयार किया सिर्फ आपके लिए, बस, ठीक है। चलिए तो फटाफट दोस्तों करें स्टार्ट, चलिए ठीक है, करें करते हैं दोस्तों क्लास की स्टार्ट हम। तो यहां तक तो ठीक है। आ, अब हम पहले समझते हैं कि what is politics है, ये राजनीति क्या होता है जी, ये राजनीति क्या है, फिर हम समझेंगे। चलिए दोस्तों मैं फोन वगैरह रख देता हूं, फिर आपके मैं कमेंट्स भी देखूंगा बाद में। चलिए फोन वगैरह मैं रख दिया। अब पहले हम टॉपिक को समझेंगे, what is politics, ये राजनीतिक नाम का कीड़ा कौन सा है। ये ये भाई साहब आते हैं, ये कहते हैं कि राजनीति पता किसे कहते हैं, राजनीति उससे कहते हैं जो राजनेता करते हैं। ये मुलायम सिंह, मोदी जी, केजरीवाल, हैं, लालू यादव, नीतीश कुमार, जो ये करते हैं ना वो राजनीति होता है। ये आते हैं, अबे चल बुड़बक, ऐसा थोड़ी होता है राजनीति। ये और अलग पार्ट पढ़ाते हैं इसको, ये शायद उनकी बच्ची होगी। ये बोलते हैं कि राजनीति होता है जब हम धरना प्रदर्शन जुलूस निकालते हैं, हड़तालें करते हैं और वोट डालने जाते हैं, तो उसको राजनीति कहते हैं, यानी कि उसे पॉलिटिक्स कहते हैं। अब ये मैडम जी बोलती है इनको, अच्छा जी ये होता है क्या? तो इधर से एक और आ जाता है गोरिल्ला बंदा, ये क्या कहता है, लगता है सबके सब बुड़बक है, लगता है political science किसी ने पढ़ा ही नहीं है। अब यहाँ पे आके ये बताते हैं कि राजनीति या पॉलिटिक्स को हम डिफाइन कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इसके मुताबिक इसका डेफिनेशन अलग होगा, इसके मुताबिक अलग डेफिनेशन, इनके मुताबिक भाई अलग डेफिनेशन है। अब एक चीज जरा आप इसको समझिए, सबको समझ में आ जाएगा। ये बुढ़वा एगो नेता है भाई, हाँ ये एगो नेता है, ये देखिए ये पब्लिक को है, ये पब्लिक का सी बना रहा है, आपको दिख जाएगा यहाँ पे। देखिए पहले टॉपिक को अब समझेंगे, देन डेफिनेशन पे आएंगे हम। क्यों? क्योंकि बुक का जो किताबी कीड़े होते हैं ना, वो आज तो पढ़ते हैं कल भूल जाते हैं। और किताबी कीड़ा दोस्तों मैं हूं नहीं जो आपको बनाना चाहूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्त। ये बुढ़वा देखो नेता है भाई, जनता को किस तरीके से कर रहा है, यानी कि जनता दोस्तों रोटी कपड़ा मकान के तरस रही है, और ये नेता कैसे फुल दबा के मतलब कि उनको तरसरा भी रहा है, तरसा रहा है उनको एक तरफ से देखा जाए तो, है ना। और इसका क्यों? क्योंकि भाई इसका यहाँ पे कब्जा है, इसका यहाँ पे सरकार है, कहाँ पे? पार्लियामेंट में। जो पार्लियामेंट का लीडर होगा सिर्फ उसी का चलेगा। ये तो क्लियर है यहाँ पे। यानी कि कुछ लोग ये भी मानते हैं कि राजनेता जो नेता है ना, नेता अपने आप को आगे करना, अपने आप को शक्ति प्राप्त करना, बहुत ज्यादा शक्ति प्राप्त करना, दूसरों से अपनी बातों को मनवाना, अपनी इच्छाओं को पूरा करना, ये सभी बहुत सारे बहुत सारी बातें हैं जिनसे हम कहते हैं कि हम सब के सब राजनीतिक बंधनों में बंधे हुए हैं। एक बाउंड्री है हमारे पास में जो कि पॉलिटिक्स की बाउंड्री है। अब ये बाउंड्री ये कहती है कि हम सभी इंसान, चाहे छोटे हो या बड़े हो या बूढ़े हो या बच्चे हो, हम सब के सब पॉलिटिक्स करते हैं। तो क्योंकि जो एक नेता देश के लिए एक अपने नागरिकों से कर रहा है, और वैसे ही भाई कुछ लोग भी हैं। टॉपिक टॉपिक को समझेंगे डीपली, यहाँ तक तो ये बात आ जाती है। लेकिन क्लियरली एक बात, एक बात बताऊं मैं आपको, तो पॉलिटिक्स की डेफिनेशन तो वास्तव में ये दी गई थी कि राजनीति यानी कि पॉलिटिक्स समाज सेवा का साधन है। पॉलिटिक्स के किसे कहते हैं? पॉलिटिक्स का मतलब होता है समाज सेवा, है ना। तो इनके हिसाब में ये समाज सेवा है, देख लीजिए भाई, ये समाज सेवा है, है? पब्लिक सेक्टर को, जितने पब्लिक हमारी सोसाइटी है, उनकी सेवा करना है, उनकी इच्छाओं को फुलफिल करना, उनके इंटरेस्ट को फुलफिल करना, अरे भाई यही ना पॉलिटिक्स होता है यार। लेकिन पॉलिटिक्स वास्तव में ये हो रहा है। तो सबकी डेफिनेशन जब अलग अलग हो गई तो यहाँ पे और बंदे आ गए। देखिए जरा, डिसीजंस इन ग्रुप्स मान लिया गया कि यही पॉलिटिक्स है, यानी कि ग्रुप में डिस्कशन करना ही ग्रुप जो पॉलिटिक्स होता है, ये मान लिया गया इन सभी लोगों की तरफ से। यहाँ पे कॉमन समझ में आया, कॉमन बात में क्या कहना चाहता हूँ कि पॉलिटिक्स एक ऐसा वर्ड है, राजनीतिक एक ऐसा वर्ड है जिसको एक वर्ड में आप डिफाइन कतई नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। अरे काहे नहीं कर सकते? मैंने आपको क्या बताया कि इनके अकॉर्डिंग अलग, इनके अकॉर्डिंग अलग, इनके अकॉर्डिंग, इनके अकॉर्डिंग, इनके अकॉर्डिंग, तो जितने भी ये लोग हैं इन सब के अकॉर्डिंग जो पॉलिटिक्स की डेफिनेशन होगी वो सब के सब अलग होगी। तो ये सब एक ग्रुप हो गया, इसलिए हमने ये कह दिया कि डिसीजन इन ग्रुप्स ही पॉलिटिक्स है। क्या है, है? सामूहिक रूप से लिया गया निर्णय ही राजनीति कहलाता है, सामूहिक रूप से लिया गया निर्णय ही राजनीतिक कहलाता है। अरे क्या समझाया बच्चा, जल्दी बताइए फटाफट, किसे कहते हैं, है? Decisions in groups that is known as politics. Clear है? कोई क्लियर, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे? तो ये तो भाई यहां तक बात हो गई है ना। अभी तक हमने सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन समझा है, आगे टॉपिक पाते हैं। अब हम थोड़ा ये समझते हैं, एग्जाम में ऐसे थोड़ी लिख के आ जाओगे आप, अभी तो क्लियरिटी बता दिया मैंने को। अब आपको बताना होगा कि what is politics यानी कि राजनीति क्या है। अब थोड़ा सा इंट्रोडक्शन समझते हैं, डीपली समझेंगे टॉपिक के भी हम। अभी तक हमने ये देख लिया कि किस तरीके से अलग अलग लोगों का अलग अलग विचार है। कोई लोग मानता है कि जो राजनीति कर रहे हैं, घपलेबाजी, चुनाव वगैरह, ये सब राजनीति में आ जाता है, है ना। कुछ का अलग मानना है, कुछ लोगों का अलग ही मानना है। तो सबको हमने ग्रुप बना दिया और हमने ये कह दिया कि decisions in groups that is known as politics, सामूहिक रूप से लिया गया निर्णय ही राजनीति कहलाता है। सभी ग्रुप्स के द्वारा जो भी निर्णय लिए जा रहे हैं, जो भी डिस्कशन किया जा रहा है, है डिसीजन मेकिंग की जो प्रोसेस है उसको ही हमने पॉलिटिक्स कह दिया। तो यहां तक तो ये बात हो गई। लेकिन अब हम आते हैं थोड़ा डीपली टॉपिक पे। क्यों क्यों आते हैं। जब शादी वादी होता है लड़का लड़की के तो कुंडली देखा जाता है, हाथ में रेखाएं मिलाई जाती है। अरे भाई हाँ, अब इनका मेल मिलाप हो जाएगा, अब शादी हो जाएगी, ऐसा होता है ना। तो इस तरीके से अब हम गहराई में जाना पड़ेगा। हमें जो ये वर्ड है ना पॉलिटिक्स, हमें इस पॉलिटिक्स वर्ड की कुंडली को निकालना पड़ेगा और कुंडली को निकालेंगे, पता करेंगे कि कहाँ इसका जन्म स्थान है, मतलब अरे कहाँ इसका जन्म हुआ था, इसका बर्थ कहाँ पे हुआ था। चलिए थोड़ा हम ये समझते हैं, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं। चलिए फटाफट हम अब इसे ये समझते हैं, ठीक है। चलिए चलिए, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। इंट्रोडक्शन समझ में आ गया सबको? चलिए इंट्रोडक्शन समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इंट्रोडक्शन सबको समझ में आ गया। लाइव क्लासेस है, आप सबके डाउट्स में बताऊंगा। पहले प्लीज टॉपिक को डीपली समझो और है ना, पहले समझ लेंगे फिर डाउट को डिस्कस करेंगे हम। अब हम इंट्रोडक्शन पे आ चुके हैं। इंट्रोडक्शन पे आने का मतलब ये हुआ कि ये जो साहब है ना, अब आपको ये बताएंगे कि एक्चुअल में पॉलिटिक्स का मतलब होता क्या है। क्यों? क्योंकि अभी हमने ऊपर तो ये देख लिया भाई, सबका अपना अलग अलग बात कहना है, इन चारों का अपना अलग कहना है, यानी कि पॉलिटिक्स को लेकर सभी के जो मत हैं, जो विचार हैं, जो व्यूज हैं, सबके डिफरेंट पाए जाएंगे। इतने में ये बंदा आते हैं, हैं ये बंदा आते हैं, ये समझाते हैं पॉलिटिक्स का मतलब क्या है। अब ये बंदा कौन है भाई, समझ जाना थोड़ा सा, ठीक है। चलिए पहले यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पे वर्ड क्या लिखा हुआ है, what is politics. What is politics यानी कि राजनीति क्या है। पहले मैं राज का मतलब राज्य लेता हूं, यानी कि स्टेट, और नीति का मतलब मैं कानून से लेता हूं, यानी कि लॉज, जो भी लॉज वगैरह बनाए जाते हैं, यानी कि राज्य के द्वारा, स्टेट के द्वारा जो भी लॉज वगैरह बनाए जाते हैं, that is known as politics. ये तो भाई ना हमने बताया ना आपने बताया, ये तो ये वर्ड कह रहा है। राज मतलब राज्य, स्टेट, और स्टेट के द्वारा, स्टेट मतलब, स्टेट मतलब किसके द्वारा, अरे भाई बताओ ना यार, गवर्नमेंट के द्वारा। तो गवर्नमेंट के द्वारा, सरकार के द्वारा, किसके द्वारा, सरकार के द्वारा जो भी कानून बनाए जा रहे हैं, लॉज बनाए जा रहे हैं, अरे उसी को ना पॉलिटिक्स कहते हैं भाई। समझ में आया यहाँ पे मैटर है? Any doubt, if you have any problem with respect you can tell me in comment box. समझे दोस्त? चलिए यहाँ तक तो भाई डाउट क्लियर हो जाता है आपका। अब हम ये समझते हैं तो ये एक डेफिनेशन और निकल कर आ गई। अभी तक इतने सारे लोगों ने और डेफिनेशन कह दिया था। अब एक और डेफिनेशन जब हम समझेंगे, कब? जब हम समझेंगे ये कि ये वर्ड आया कहां से, इसका जन्म कुंडली क्या है भाई। चलिए कुंडली निकालते हैं। अब चलो भाई इसकी रेखा ही निकालते हैं। अब जब रेखा ही निकालते हैं इसकी, तो ये देखा गया कि दुनिया में बहुत कंट्रीज हैं। आज इस समय दुनिया में लगभग 200 कंट्रीज है।
195 कंट्रीज तो अकेले यूएनओ में शामिल है भाई। पांच कंट्री बहुत छोटा छोटा, उनको हम काउंटेड ही नहीं करते हैं, उनको इंक्लूड ही नहीं करते कंट्रीज के रूप में। चलिए कोई बात नहीं, ये तो हो गया। लेकिन पूरी दुनिया के अंदर यूरोप जो है ना आपका यूरोप, ऐसा माना गया है कि सारे विद्वान जो है, सारे इंटेलिजेंट जो लोग हैं वो यूरोप में ही पैदा हुए हैं। और भी खासकर कहाँ? ग्रीक के अंदर। कहाँ? जिसको हम ग्रीस कहते हैं। क्या कहते हैं? आज हम उसको ग्रीस कहते हैं, है ना। पहले इसको यूनान भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? यूनान भी कहा जाता था। अब दोस्तों हुआ ये कि बाहर जितने भी बहुत सारे लोग हुए, थिंकर्स हुए, विद्वान हुए, जिनको आज हम पॉलिटिक्स के अंदर मानते हैं, उनके विचारों को पढ़ते हैं और कहीं ना कहीं स्टेट को रेगुलेट करने में उनके जो व्यूज हैं उनको भी शामिल करते हैं। ऐसा ही एक थिंकर हुए हमारे, कौन, जिसको हम क्या कहते हैं, भाई राजनीति पढ़ रहे हो तो पता भी तो होना चाहिए ना भाई, राजनीति पढ़ रहे हो तो, तो राजनीति के फादर कौन है? राजनीति के फादर हुए आपके, जो कि भाई यही यूनान के ही थे। कहाँ के हैं? कहाँ के थे बताओ जरा? है एथेंस, स्पार्टा का नाम सुना है? एथेंस के थे। कहाँ के थे? एथेंस। यूनान में एक छोटा सा गांव है, मान लो एक सिटी स्टेट है, शहर है, अभी आएंगे इसके ऊपर यूनान के अंदर। तो पॉलिटिक्स के फादर जो हैं वो कौन है आपके? एरिस्टोटल है। कौन है? एरिस्टोटल, यानी कि अरस्तु है। He was the father of political science, यानी कि पॉलिटिक्स के पिता अरस्तु हैं। और ये जो है ना एरिस्टोटल जो है, एरिस्टोटल की एक बुक है, उस बुक का नाम है पॉलिटिक्स। उस बुक का नाम है पॉलिटिक्स। इन्होंने अपनी बुक्स में यह कह दिया कि पॉलिटिक्स का मतलब होता है शासन करने की कला है, an art of ruling, an art of ruling, यानी कि शासन करने की कला जिसके पास है वो जानता है कि राजनीति क्या होती है। ठीक है, अब तो हमने ये समझ लिया कि राजनीति के फादर कौन है, ये सब हमने समझ लिया। चलिए अब कुंडली पे आते हैं, जन्म कुंडली पे। ये जो पॉलिटिक्स वर्ड है ये ग्रीक के, कौन से? ये ग्रीक के पोलिक्स शब्द से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? ये जो पॉलिटिक्स दोस्तों शब्द है ना, ये पॉलिटिक्स, ये ये ग्रीक के पोलिस शब्द से बना हुआ है। साथ ही साथ नोट्स बनाते जाए, ठीक है। ग्रीक के पोलिस शब्द से बना हुआ है पॉलिटिक्स। और इस पोलिस का मतलब क्या होता है? इस पोलिस का मतलब होता है सिटी स्टेट। इस पोलिस का मतलब होता है सिटी स्टेट। क्लियर है? हिंदी में कहे तो नगर राज्य, नगर राज्य, ये होता है इसका मतलब, ठीक है। किसका? सिटी स्टेट का मतलब। ये सिटी स्टेट बेसिकली कहाँ का, किसको कहा गया है? ग्रीक, यानी कि किसको, जिसको पहले हम क्या मतलब कह लो भाई यूनान कहा करते थे, यूनान। तो यूनान में एक जगह है सिटी स्टेट। अब सिटी स्टेट का मतलब पता क्या होता है? नगर राज्य का मतलब है जैसे आज के हमारी स्टेट नहीं है, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, ये सब जो हमारे आज के स्टेट है, लेकिन आज से काफी बड़े बड़े हुआ करते हैं। तो उस समय बहुत काफी छोटे छोटे स्टेट हुआ करते थे, उन्हीं को हमने, उन्हीं को भाई यूनान वालों ने सिटी स्टेट या नगर राज्य का नाम दे दिया, बोला नगर राज्य है ये तो। और इसलिए एक इस वो यूनान का दो बहुत शक्तिशाली सिटी स्टेट हुए जिनका नाम था एथेंस। क्या नाम था? एथेंस। और, और क्या? स्पार्टा। एथेंस और स्पार्टा, एथेंस और स्पार्टा। ये जो मैं बता रहा हूँ आपका सिकंदर हो गया आपका, और सिकंदर के बाद सिकंदर का चेला कौन था? प्लेटो था। प्लेटो का चेला कौन था? दोस्तों को मैं फिर से बता देता हूँ एक बार ताकि आपको याद रहे। देखिए सबसे पहले जो एथेंस में जितने भी विद्वान माने जाते हैं वो एथेंस यानी कि यूनान के ही जन्म माने जाते हैं उनका। तो सबसे पहले सुकरात, कौन दोस्तों? सुकरात सबसे पहले, इसका भाई यहाँ पे जन्म होता है सुकरात का। सुकरात के बाद आपका आता है प्लेटो। इन थिंकर्स का नाम रखना, ये सारे गुरु हैं जो पॉलिटिक्स के पॉलिटिक्स के अंदर अपने व्यूज दे रहे हैं, ठीक है। अगर आप ट्वेल्थ तक पढ़ते हो तो उसमें जो सन वगैरह होता है, कौन सी घटना कौन से सन में हुआ आपको ये पता होना चाहिए। लेकिन आप ग्रेजुएशन में हो तो किस थिंकर्स ने क्या व्यूज दिए हैं प्लस कौन सी बुक्स लिखी है, अगर आप एग्जाम्स में ये लिख कर आते हो तो किसी भी टीचर में इतनी हिम्मत नहीं है कि आपके एग्जाम के अंदर मार्क्स काट ले आप, समझे। इसलिए बताते चलूंगा आपको। प्लेटो के बाद आपका है अरस्तु, और अरस्तु को ही किसका फादर माना गया है पॉलिटिक्स का। इसके बाद है सिकंदर। सिकंदर को पॉलिटिक्स में इतना नहीं जाना जाता है, लेकिन फिर भी माना तो जाता है भाई। अब देखो ये भी पहले, ये भी पहले, लेकिन फादर इसको ही माना गया। क्यों? क्योंकि इसने कुछ इस तरीके से व्यूज दिए जो ना इसने दिए, जो ना इसने दिए, इसलिए अरस्तु को माना जाता है। अरस्तु को विचार में आगे पढ़ाने वाला हूँ, उसमें बताऊंगा इस सभी बातों को डीपली, ठीक है। तो ये चारों व्यूज हो जाते हैं यहाँ पे। तो हम कहाँ पे थे भाई? हम थे सिटी स्टेट के ऊपर। तो इस सिटी स्टेट में जो भी लोग रहते थे, इस सिटी स्टेट में यानी कि इन नगर राज्य में जो भी लोग रहते थे, और इन सिटी स्टेट की खास बात ये है, मैंने आपको बता दिया ना दोस्त, कहाँ के, ये सब यूनान के हैं। यूनान में कहाँ पे दो हैं भाई आपके, एथेंस और स्पार्टा, एथेंस और स्पार्टा। एथेंस अपने बुद्धिमान लोगों के लिए फेमस था और स्पार्टा अपनी आर्मीज के लिए, बहुत बड़ी बड़ी भयंकर भयंकर आर्मीज हुआ करती थी, इसके लिए फेमस था। और इन दोनों में बहुत स्ट्रगल हुआ करता था, युद्ध हुआ, वॉर हुआ करते थे। और हुआ ये तो बेशक बुद्धिमान लोग हैं, लेकिन आर्मी जिसके पास थी, एंड में जाकर दोस्तों एथेंस जो है वो हार गया था और स्पार्टा जीत गया था। क्यों? क्योंकि उसके पास बड़ी बड़ी आर्मी हुआ करती थी। लेकिन आगे जाके ये तो बात हुई थी, लेकिन पहले सारे जो बुद्धिमान लोग थे वो यहीं थे। जो अभी आपको उन्होंने बताया, सुकरात हो गया, आपका प्लेटो हो गया, अरस्तु हो गया, सिकंदर वगैरह हो गया, आगे चल के तमाम और भी आगे थिंकर्स वगैरह है, सबका जन्म यहीं पे हुआ। तो यहाँ पे जो जितने भी जो यूनान में जितने छोटे छोटे जो बटे हुए हैं स्टेट, उनको ही सिटी स्टेट कहा जा रहा है। जो दो काफी फेमस थे वो थे आपकी एथेंस और स्पार्टा। हुआ ये सिटी स्टेट की एक खास फीचर्स ये है, इसकी खास बात ये है कि यहाँ के लोग अपना शासन खुद ही करते थे। खुद ही मतलब ये है कि यहाँ पे ऐसा नहीं था कि वोट देंगे उसके बाद कोई नेता बन जाएगा, फिर नेता हमारे को काटेगा। मतलब ये है कि कोई वोटिंग सिस्टम ही नहीं था। होता भी था तो हाथ खड़ा करके, है ना, अपने आप बस काम कर लो, एक एक बन जाएगा उसका, मतलब शासन खुद ही करा करते थे। क्यों शासन इसलिए खुद करते थे क्योंकि वहां की आबादी 500-600 के आसपास हुआ करते थे। लेकिन आज इतना तो एक परिवार में होता है जी, अगर हम अपने रिश्तेदार वगैरह सबको मान ले मान ले तो, है ना। लेकिन आज तो एक एक गांव के अंदर लाखों की आबादी है, तो आज ऐसा इम्पॉसिबल है। कह सकते हैं कि यहाँ पे प्रत्यक्ष लोकतंत्र था। क्या था? प्रत्यक्ष लोकतंत्र। इसका मतलब होता है डायरेक्ट डेमोक्रेसी। डायरेक्ट डेमोक्रेसी इसका मतलब ये होता है कि जनता अपना शासन खुद ही करेगी, कोई वोट वगैरह ऐसा नहीं है कि कोई नेता चुने जाएगा, कोई रिप्रेजेंटेटिव होगा और वो सिस्टम चलाएगा, ऐसा नहीं था। तो यहां तक ये था। तो यहाँ पे ये माना गया कि नगर राज्य में कोई वोटिंग से ऐसा मतलब कि डेमोक्रेसी इस तरह, यह कि ये ध्यान रखना, लोकतंत्र का उदय एथेंस से माना जाता है। क्यों? मैंने आपको ये बताया कि यहाँ पे लोग अपना शासन खुद ही कर रहे हैं। लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? Government of the people, by the people, for the people. जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा किया गया शासन लोकतंत्र कहलाता है, सेड बाय अब्राहम लिंकन। अब हुआ दोस्तों ये, तो यहीं से जो जनता खुद ही अपना शासन कर रही है, पहली बात तो ये, और एथेंस से ही डेमोक्रेसी को मतलब पूरे वर्ल्ड में फैल गया, स्प्रेड हुआ, इसका बर्थ माना गया यहाँ से। और इस तरीके से ऐसा कहा जाता है कि एथेंस में, यानी कि यूनान के जितने भी सिटी स्टेट थे, उनके अंदर जो लोग रह रहे हैं खुद ही अपना वो शासन चला रहे हैं, तो उनके द्वारा जो भी एक्टिविटीज की जा रही है, उनके द्वारा जो भी एक्टिविटीज की जा रही है, that is known as politics.
यूनानी विचारकों ने, यूनानी थिंकर्स ने उसी को पॉलिटिक्स का नाम दे दिया। सिंपल बात यह हुआ कि सिटी स्टेट के अंदर जो भी लोग रहते थे उन्हीं के जो द्वारा कार्य किया जा रहा है, उनके द्वारा जो भी काम किया जा रहा है, उसी को क्या कहा गया है, पॉलिटिक्स कहा गया। क्लियर है यहाँ पे क्या समझ में आया? पॉलिटिक्स ग्रीक के पोलिस शब्द से बना है, किसके? पोलिस शब्द से बना है, और ये ग्रीक का वर्ड है जिसका मतलब होता है सिटी स्टेट। सिटी स्टेट आज के हमारे स्टेट है। क्लियर है? यहाँ पे जो भी लोग रहते थे वो अपना शासन खुद ही करते थे, है ना, अपने अपने ऐसे रोल ऑफ द पीपल था यहाँ पे, डायरेक्ट डेमोक्रेसी यहाँ पे थी। क्या था? डायरेक्ट डेमोक्रेसी, ठीक है। और जो भी उनके द्वारा, जो भी लोगों के द्वारा जो भी एक्टिविटीज किया जा रहा है, जो भी काम किया जा रहा है, वो सब के सब क्या है, एक्टिविटीज किया जा रहा है, उसी को पॉलिटिक्स का नाम दे दिया गया। यानी कि ये हो गया आपका थ्योरी, है ना। पॉलिटिक्स की कौन सी थ्योरी हो गई है? पॉलिटिक्स की एंशिएंट थ्योरी हो गई। पॉलिटिक्स की एंशिएंट थ्योरी, एंशिएंट मतलब प्राचीन, प्राचीन परिभाषा ऑफ पॉलिटिकल पॉलिटिक्स, सिंपल कहते हैं ना, परि प्राचीन परिभाषा। क्या समझ में आया यहाँ पे? तो एक परिभाषा समझ में आ गई। एक जब भी आप पॉलिटिक्स को डिफाइन कर रहे होगे तो सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन में यही बताना होगा साहब, क्या बताना होगा कि पॉलिटिक्स को पोलिस शब्द से निकाला गया है, डिराइव्ड किया गया है, जो कि ग्रीक भाषा का शब्द है, और इस तरीके से इसका मतलब सिटी स्टेट होता है। सिटी स्टेट के लोग खुद ही अपना शासन क्या करते थे और उनके द्वारा जो भी एक्टिविटीज किया जाता था यूनानी थिंकर्स ने उन्हीं को पॉलिटिक्स का नाम दे दिएगा। तो ये हो गया आपका एंशिएंट, एंशिएंट, एंटी, काफी सारे बुक्स के अंदर एंशिएंट को क्लासिकल से भी डिनोट किया गया है। तो एंशिएंट बोल लो, क्लासिकल बोल लो, शास्त्रीय बोल लो, ये सब के सब एक ही है। तो याद रखें, तो प्राचीन परिभाषा या शास्त्रीय परिभाषा या एंशिएंट डेफिनेशन या क्लासिकल डेफिनेशन जो है पॉलिटिक्स की, वो ये वाली है जो मैंने आपको अभी बता दिया। क्लियर है? कोई भी दिक्कत, if you have any problem with respect you can tell me in comment box, ठीक है। मैं हर बार यही बात बोलूंगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। क्लियर है? एक बार मैं आपके कमेंट्स भी देख लूं। कोई दिक्कत दोस्तों, यहाँ तक कोई दिक्कत फटाफट बताइए एक बार जरा कि यहाँ तक सबको समझ में आ गया, यहाँ तक कोई डाउट है फटाफट बताइए, यहाँ तक कोई दिक्कत है जल्दी बताइए फटाफट, कोई भी doubt? No doubt. Shivani Kumar very good, बहुत अच्छा, चलिए बहुत अच्छा। अरे क्या बात है यार, सबके सब इंटेलिजेंट हो, क्या बात है। कौन कहता है कि बच्चे पढ़ने वाले नहीं है, अरे बस पढ़ाने वाला होना चाहिए। जैसे कहते नहीं, कौन कहता है कि पहले प्यार के भुलाया नहीं जा सकता, अरे बस दूसरे वाली माल होनी चाहिए, यानी कि मतलब कि खूबसूरत होनी चाहिए, ठीक है। चलिए बिल्कुल थिंकर्स, निशिका जी कह रहे थिंकर्स के नहीं, बिल्कुल थिंकर्स के नाम भी बताएंगे मैं अभी, ठीक है, अभी थिंकर्स के नाम भी बताता हूँ मैं, ठीक है, क्लियर है, कोई भी डाउट नहीं। चलिए सबके सब बच्चे यही कह रहे हैं। अब बच्चे कह रहे हैं कि इंग्लिश में ही बता दीजिए, चलिए अब इंग्लिश में भी आते हैं। यानी कि अब सिंपल बात, अभी तो हमने पूरी कहानी समझ ली, पूरी मैटर समझ लिया हमने। चलिए थोड़ा आते हैं यहाँ पे, आपको डाउट तो नहीं कह रहे ना मैं, कोई डाउट वगैरह ना हो आप सबके, है ना, मैं चाहता नहीं किसी की भी डाउट हो, जो डाउट होता है ना वो जहर के समान है, क्या होता है वो स्पॉइल कर दे पूरी बॉडी को यार, जहर। चलिए कोई भी डाउट नहीं है। अब एक चीज समझते हैं हम, यहाँ तक तो हमने देख लिया पूरी कहानी कि ये वर्ड कहाँ कहाँ से आया है। एक बार हम आते हैं इसके ऊपर, किसके ऊपर, इंग्लिश वाले नोट्स के ऊपर। देखिए, the word political has a multi layered meaning, इसके बहुत सारे मीनिंग है। किसके, ये जो पॉलिटिक वर्ड है ना दोस्त, इसके काफी सारे मीनिंग है। अच्छा अच्छा पगला जाता है, इसका कोई डेफिनेशन ही नहीं दे पाता है, ठीक है। क्या हुआ, its first meaning belongs to ancient classical Greek. क्या बताया था मैंने आपको, the word politics is derived from the Greek word polis, meaning city state, community, public और सोसाइटी। सिटी स्टेट का मतलब क्या होता है, पूरी कम्युनिटी, स्टेट या पब्लिक या society, that's up to you, जो भी आप समझते हो, ठीक है। It is a special thing of these city states that their citizens used to run their own rule. वो अपना शासन अरे खुद ही चला लिया करते थे। क्यों? क्योंकि वहां पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी था ना यार। The activities of ancient Greek thinkers, Greek thinkers gave the name of politics to their activities. तो ग्रीक थिंकर्स ने उन्हीं सभी की एक्टिविटीज को अरे पॉलिटिक्स का नाम दिया था साहब, पॉलिटिक्स का नाम दिया था। यहां तक कोई डाउट, कोई दिक्कत दोस्तों फटाफट बताइए, बच्चा गैंग बता दो फटाफट। तो Greek thinkers did not understand any difference between these two states and society. State में क्या अंतर तो कुछ नहीं समझते, क्यों? क्योंकि भाई स्टेट को चलाने वाले सभी लोग हैं, तो सभी लोग मिलकर ही पूरे स्टेट को चला रहे हैं, तो स्टेट पॉलिटिक्स एक ही बात हुआ, एक ही बात हुआ ना यार। क्योंकि पॉलिटिक्स का मतलब जो यहाँ पे है ना वो बिल्कुल लिमिटेड है। क्यों? यूनानी थिंकर्स कहते हैं ये है कि पॉलिटिक्स का मतलब ही सिर्फ स्टेट होता है, स्टेट के बारे में स्टडी करना, स्टेट से ही इसकी डेफिनेशन शुरुआत होती है इसकी डेफिनेशन की, और स्टेट पे ही खत्म हो जाती है। तो इस समय जो एंशिएंट आपकी जो डेफिनेशन है उसमें पॉलिटिक्स की जो डेफिनेशन दी गई वो काफी लिमिटेड है, आगे जाएगा और स्प्रेड होता जाएगा और थोड़ा बोल्डली इसका डेफिनेशन आएगा, है ना। तो ये ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, the desire to make a special place for ourselves. मैंने क्या बताया आपको, अपने लिए एक विशेष स्थान, अपना एक स्पेशल स्टेटस बनाना समाज सोसाइटी के अंदर। कौन नहीं चाहता मैं उससे आगे निकलना चाहता हूँ, कौन चाहता मैं इससे आगे निकलना चाहता हूँ। ये आगे निकलने की भावना ही तो पॉलिटिक्स है, समझे दोस्तों, ये आगे निकलने की भावना ही तो पॉलिटिक्स है, है ना। एंड सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर आगे क्या है दोस्तों, the desire to develop life and the desire to get others to talk to them.
है? यानी कि अपने बातों को दूसरे से मनमाना। And these are things that क्या है, bind people in political bonds. तो ये सारी ऐसी चीजें हैं जिनके कारण से हम पॉलिटिकल बॉन्ड्स में हैं, बिल्कुल पॉलिटिकल रूप से बंधे हुए हैं, जो कि हम सब करते हैं ये। तो कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स जो है वो हमारे चारों तरफ है। क्लियर है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है ना। तो इस तरीके से ग्रीक थिंकर्स ने क्या कहा है कि education, health, justice, law, government all play an important role in making life good. तो ये सारी जो एजुकेशन वगैरह ये सब कौन गवर्नमेंट वगैरह करती है, इसलिए सब कुछ जो है वो गवर्नमेंट के लिए ही माना गया है यहाँ पे। ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं। चलिए देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रीक थिंकर्स क्या कहते थे, political is related to the whole social life, that is where there is no state there is rule of slavery and barbarism. Clear है दोस्तों, यहाँ पे क्या कहा इन्होंने, देखो देखो दोस्तों अभी क्या कहा इन्होंने, क्लियर है यहाँ पे, मैं आपके साथ डाउट भी देख रहा हूँ। चलिए अभी देखो यहाँ पे क्या कह रहे हैं भाई, है यहाँ पे ग्रीक थिंकर्स क्या कह रहे हैं, ग्रीक थिंकर्स कह रहे हैं कि political is related to the whole social life. Politics जो है ना वो पूरी सामाजिक लाइफ, सामाजिक जीवन है, ये सोशल लाइफ है। क्यों? क्योंकि where there is no state, जहां पे भी राज्य नहीं है दोस्तों, जहां पे भी स्टेट नहीं होगा, जहां पे भी देखो, देखो हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों अच्छे से समझना इस टॉपिक को, जहां पे भी स्टेट नहीं है, जहां पे भी राज्य नहीं होगा ना, क्या होगा, there is rule of slavery, वहां पे गुलामों का शासन होगा, और वहां पे क्या होगा, जुर्म होगा, बार्बरिज्म होगा, मतलब तानाशाही होगा, डिक्टेटरशिप होगा। तो स्टेट ही है तो पॉलिटिक्स है, without state there is no any politics. Clear है दोस्तों? चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा टॉपिक समझ में आ चुका है आपको। तो इस तरह के दोस्तों ये हमारा फर्स्ट टॉपिक खत्म होता है। अब हम समझेंगे meaning of political and opinions of different thinkers. ठीक है, जितने भी थिंकर्स हैं, देखो सबसे पहले आपको क्या बताना होगा एग्जाम के अंदर, सबसे पहले जब किसी भी क्वेश्चन को आप स्टार्ट करोगे आंसर देना, तो हमेशा इंट्रोडक्शन देना होगा। इंट्रोडक्शन में यही सिंपल जो मैंने आपको बताया कि कौन कौन से वर्ड से दिया गया है, ये इसका मतलब क्या है, एंशिएंट थिंकर्स क्या मानते थे, ऐसा ये डिफाइन करना होगा। उसके बाद सिंपल है कि है ना, यहाँ पे देयर इज नो स्टेट, जहाँ पे स्टेट नहीं है वहां पे कौन सा rule of slavery and barbarism होगा। एक बात और याद रखना, यहाँ तक तो ये तो ठीक है, यहाँ तो कोई कहानी कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो यहाँ तक तो ये क्लियर है। अब एक चीज मैं आपको और समझा देता हूँ यार, ये जो अरस्तु वगैरह है ना, ये अपने आप को दादा समझते हैं कि हम बड़े बुद्धिमान हैं, कुछ भी नहीं थे बुद्धिमान यार। क्यों? क्योंकि इनका ये कहना था, देखो जो एथेंस वगैरह आपका है, एथेंस हो गया, ये स्पार्टा वगैरह हो गया, जितने सिटी स्टेट वगैरह हो गए, उसके अंदर सभी लोग शासन कर सकते थे, सभी लोग शासन कर सकते थे, एक्सेप्ट किनके, महिलाओं के, यानी कि वुमेन्स।
वुमेन्स रूलिंग नहीं कर सकते थे, स्लेव्स, स्लेव्स नहीं कर सकते थे। तीसरे फॉरेनर्स, तीसरे आपके हो गए फॉरेनर्स। महिला शासन में भाग नहीं ले सकते थे। महिलाओं के साथ ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये तो शुरुआत से ही किया जा रहा है, जिसको हमें आज देखने को मिलता है। आज भी देखो पॉलिटिक्स में कहाँ इतना महिला होती है यार, महिला होती भी है तो खा में खा उनके जो हस्बैंड होते हैं वो उनको खड़ा कर देते हैं, लेकिन जो पीछे से सत्ता जो पावर्स दिखा रहे होते हैं वो उन वुमेन्स के जो उनके हस्बैंड है वही सब संभाल रहे होते हैं। आज भी ये दोस्तों सच्चाई है भाई। आज स्लेव्स यानी कि गुलाम, लोगों को पहले खरीदा फरोख्ता भी जाता था दोस्त, खरीदा फरोख्ता भी जाता था, गुलाम जो दूसरों को काम किया करते थे। तीसरा है आपके फॉरेनर्स यानी कि विदेशी। चलो दोस्तों विदेशी का तो समझ में आता है, विदेशी का समझ में आता है, लेकिन लोगों को गुलाम बना के हटा देना सोसाइटी से, महिलाओं को इस तरीके से डिस्क्रिमिनेट करना, ये कहाँ का शासन रहा? तो हम कह सकते हैं कि एंशिएंट जो लोग हैं ना, इनका तो जो रूलिंग है वो भी लिमिटेड था और इनकी सोच भी लिमिटेड थी। लेकिन दोस्तों बेशक इनकी जो थिंकर है, जिनके व्यूज हैं, आगे चल के बहुत जनों ने पढ़ा और दोस्तों आज जानते भी हम, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल डिस्कस भी जो सीजीडीआई की क्लास है वो नेक्स्ट क्लास में हम सीजीडीआई करने वाले हैं, टेंशन मतलब, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना, सबको समझ में आ गया ये? आ, देखो पहले एक बार एक काम करते थे, कुछ लोग कह रहे हैं सर पहले क्वेश्चन है हमारा, पहले हम क्लास को डिस्कस करेंगे फिर आपके मैं सब क्वेश्चन के जवाब दूंगा। कैसा मतलब यार, जरूरी नहीं है कि हम एक ही घंटा पढ़ेंगे, डेढ़ ही घंटा पढ़ेंगे, मैं आपको पूरे घंटे पूरी रात पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। टेंशन मतलब आप पढ़ाने को बड़ा मजा आता है, ठीक है। तो फटाफट पहले एक चीज ध्यान रखना है, आपको क्या करना है, अभी तक कोई डाउट नहीं है ना मेरे दोस्त, तो कमेंट में बताओ फटाफट, और मैं अभी चेक करता हूँ लाइक कितना है। देखो लाइक दबा के क्या करो, और एक काम जरूर करना, मैंने को देखो मैं तो अपने यार अपने सेंटर पे पढ़ा रहा हूँ आप सभी को, मैं थोड़ी आपको देखने जा रहा हूँ, तो एक बार फटाफट वीडियो थोड़ा शेयर कर दो, आपकी बंदी की कसम है भाई, थोड़ा शेयर कर दो इसको, और लड़की को बॉयफ्रेंड की कसम है, और जिनके नहीं है तो कभी तो बनेगी ना, ध्यान रखना, फटाफट कसम दे रहा हूँ मैं, ध्यान रखना। चलिए ठीक है, आ, ये हमारा क्लियर जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों ये थोड़ा लिमिटेड सोच हुआ करती थी भाई थिंकर्स की, यहाँ तक तो हमने बात हो गया अब, है ना। अब हम मीनिंग और डेफिनेशंस की बात करेंगे, अब मीनिंग और डेफिनेशंस की बात करेंगे, ठीक है, ठीक है, मीनिंग और डेफिनेशंस की बात करेंगे। यहां तक कोई खूब कोई दिक्कत नहीं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है सभी को। मीनिंग और डेफिनेशंस पे आते हैं हम। चलिए पहले जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं उनका भी थोड़ा हम कल्याण करें, है ना। हम चाहते हैं समाज के हर तबके को लेके आगे बढ़े, हम किसी भी तबके को दोस्तों पीछे नहीं छोड़ना चाहते हैं। काहे काहे कि सबका साथ सबका विकास होगा तभी ना दोस्तों आगे देश बढ़ेगा यार। चलिए अभी दोस्तों हम यहाँ से निकाल लेते हैं, लगता है डाउनलोड कर दिया था बंदा हमारा। आ, हम देख रहे हैं पहले हिंदी मीडियम में, कौन सा मीडियम है भाई, यही हिंदी मीडियम है। चलिए दोस्तों चालू करते हैं। चालू का नहीं हुआ अरे, चलिए दोस्तों हो गया। देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, राजनीति का अर्थ एवं विभिन्न विचारकों के मत। पहले Hindi medium then English medium, दोनों मीडियम को एक साथ समझाता जाऊंगा मैं, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है ये, जो राजनीति का जो अर्थ है ना वो किसी भी समुदाय के अच्छे जीवन से संबंधित सभी निर्णय लेने से है। क्या खूब डेफिनेशन है, क्या खूब डेफिनेशन है। क्या नहीं कह रहा भाई, ये कह रहा है कि कम्युनिटी के लिए जो भी हम उनके गुड्स लाइफ्स के लिए, अच्छे जीवन के लिए जो भी हम डिसीजन लेते हैं वही हमारा पॉलिटिक्स है। क्या बात है। लेकिन आज क्या हो रहा है अभी पहले जानेंगे इसके बारे में भी। पहले अब कुछ थिंकर्स हैं, अब याद रहे दोस्त, जो जो थिंकर्स के मैं यहाँ पे नाम बताऊंगा ना, तो जितने भी थिंकर्स के यहाँ पे नाम बताऊंगा उन सभी थिंकर्स को सही से याद रखना, ठीक है। उन सभी थिंकर्स के बारे में हर एक लाइन, डिट्टो लाइन आपको याद रखना पड़ेगा, डिट्टो लाइन एग्जाम में लिखना पड़ेगा। सिर्फ थिंकर्स के बारे में आपने लिख दिया ना, और जो जो मैं दोस्तों जैसे समझा रहा हूँ कहानी वगैरह उसको ही लिखते चले जाना, बस अच्छे मार्क्स से हो गए पास, टेंशन मत लेना। और पूरे थिंकर्स के नाम और इनके व्यूज समझ डाला तो लाइफ झिंगा लाला, ठीक है। चलिए पहले हम सबसे पहले देखेंगे हन्ना आरेंट। हन्ना आरेंट को कुछ लोग लड़का समझता है भाई, लड़का नहीं है भाई, महिला है, ये लड़की है। हन्ना आरेंट की व्यूज क्या है भाई पॉलिटिक्स के ऊपर, चलिए जानते हैं। एक एक सबसे पहले इंट्रोडक्शन समझा हमने, एग्जाम में भी आपको ऐसे ही लिखना है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखना है, छोटा सा डेफिनेशन देना है, और उसके बाद आपको जो थिंकर्स के व्यूज है वो देना होगा। सबसे पहले हमारे थिंकर्स होती हैं कौन, हन्ना आरेंट जी। ये क्या कहते हैं, राजनीतिक होने या पुलिस के भीतर, पुलिस मतलब देखो वर्ड आ गया पुलिस, है ना। पुलिस क्या हमारा सिटी स्टेट, वही यूनान वाला सिटी स्टेट जहां पे लोग रहा करते थे, जैसे आज की स्टेट है, ठीक है। राजनीतिक होने या पुलिस के भीतर रहने का अर्थ ये बात नहीं है, यानी कि सिटी स्टेट के अंदर रहने वाले लोगों का मतलब ये नहीं है कि कोई भी डिसीजन है किससे, बल प्रयोग या वॉयलेंस करके हिंसा के द्वारा लेना। इसकी जगह हर फैसला बातचीत के माध्यम से लेना, समझा बुझा कर लेना ही लेना चाहिए, इसी को पॉलिटिक्स कहा गया। हन्ना आरेंट ने ये सभी बात अपनी बुक में कहा है और इनके बुक का नाम है द ह्यूमन कंडीशन, मानवीय दशा का विवेचन, जो कि 1959 में आई थी। क्लियर है दोस्तों? ये नोट्स वगैरह जो है मेरे खुद के अपने हाथों से लिखा गया है। अगर चाहते हो ये नोट्स तो मार्केट से ले सकते हो, वरना नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, पीडीएफ हार्ड कॉपी सब कुछ अवेलेबल है, ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। क्लियर है? और and David Easton, second thinker हमारे डेविड ईस्टन, ठीक है। पहला तो समझ में आ गया, एक बात क्या कह रहे हैं हन्ना आरेंट जी, हन्ना आरेंट जी क्या कह रहे हैं कि जो भी भाई डिसीजन लेंगे वो समझा बुझा कर बातचीत के माध्यम से सभी लोगों के द्वारा मिलकर जो लिया जाता है भाई पॉलिटिक्स हमारा, है ना। द ह्यूमन कंडीशन में क्या रही है, नाइनटीन फिफ्टी नाइन में आई थी। डेविड ईस्टन क्या कहते हैं? डेविड ईस्टन अब है, अब ये नया थिंकर आ गया भाई, क्या कहते हैं? राजनीति का संबंध मूल्यों के अधिकार के आधिकारिक आवंटन से है, अतः राजनीतिक सत्ता समस्याओं का कोई ऐसा समाधान ढूंढती है जिसे सब लोग स्वीकार कर ले। ये जो है ना आधिकारिक आवंटन, ये आप पढ़ोगे आगे चल के इनके बारे में, डेविड ईस्टन के बारे में, तो वहां पे और क्लेरिफाई होगा। ये क्या कहते हैं कि अधिकारों को सभी तरीके से उचित रूप से सही तरीके से मोरलिटी के रूप में बांट दिया जाना, सभी को डिस्ट्रीब्यूट कर दो अधिकारों को। और याद रहे, ये बोलते हैं कि इस तरीके से अधिकारों या इन सब चीजों, जो अधिकार मतलब आज के हमारे कानून वगैरह सब कुछ हो सकते हैं, इस तरीके से सबको दिया जाए जिससे लोग आसानी से स्वीकार कर ले, लोग माने, ठीक है। वरना पॉलिटिक्स का मतलब क्या होगा? तो ये कहना है डेविड ईस्टन का। नेक्स्ट है सोल्टू। कौन है? सोल्टू। सोल्टू क्या कहना है? राजनीतिक प्रत्येक उस व्यक्ति से संबंधित है, राजनीतिक हर एक उस व्यक्ति से संबंधित है, हर एक उस व्यक्ति से, चाहे यहाँ के हो या आगे हो पीछे हो, कब काला हो, गोरा हो, पीला हो, नीला हो, यानी कि हर एक उस व्यक्ति से, कहाँ का, जो राज्य पे, जो जमीन पे रहता है, एक स्टेट पे रहता है, ठीक है। अभी ऐसे पूछूंगा कि स्टेट किसे कहते हैं, बहुत लोग बच्चे पता नहीं बता पाएंगे, ठीक है। राजनीतिक प्रत्येक उस व्यक्ति से संबंधित है जिसमें उत्तरदायित्व की भावना हो। राजनीतिक हर एक उस व्यक्ति से संबंधित है जिसमें उत्तरदायित्व है। सरकार किसके प्रति उत्तरदायित्व है? सरकार किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है? जनता, पब्लिक के प्रति है। गवर्नमेंट सर्वेंट जो है वो सरकार के प्रति है। ऐसे होते हैं ना, होते हैं ना ऐसे, हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो जिसमें भी रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो फीलिंग भावना होती है, जिम्मेदारियां होती है, वो सब के सब पॉलिटिक्स उसी से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे? गार्नर। नेक्स्ट कौन सा बंदा है? गार्नर है नेक्स्ट बंदा। गार्नर क्या कहता है? गार्नर का कहना है कि राजनीति राज्य से ही आरंभ होती है और राज्य पे ही समाप्त हो जाती है। यानी कि राज्य जो राजनीति का यानी जो पॉलिटिक्स का जो विघन है वो स्टेट से होता है और स्टेट से ही एंड हो जाता है, ठीक है। अब एक चीज बताओ, ये स्टेट किसे कहते हैं? कौन बताएगा? जल्दी फटाफट बताओ, कौन बताएगा स्टेट किसे कहते हैं? जल्दी बताइए फटाफट, ये कौन, जल्दी बताओ ये स्टेट किसे कहते हैं? कोई है जो बताएगा फटाफट? स्टेट किसे कहते हैं? जल्दी बताओ दोस्तों, किसे कहा जाता है स्टेट? जिला, राज्य? अरे शिवानी कुमार जी राज्य कह रहे हैं। मैं पूछ रहा हूं स्टेट या राज्य की डेफिनेशन क्या है, किसे कहा जाता है? स्टेट यानी कंट्री। बात दीपांजलि जी वेरी गुड, आपको तो भारत रत्न से सम्मानित किया जाना चाहिए। अच्छा, कोकब खान जी कह रहे हैं स्टेट किसी राज्य को कहते हैं, वेरी गुड, क्या बात है, क्या खूब, क्या दिमाग पाया है। अच्छा, एक ही जी कह रहे हैं स्टेट कंट्री को कहते हैं। अच्छा जी, और बताइए फटाफट।
मधु जी कह रहे गवर्नमेंट। अरे बाप रे बाप, कैसे किसी गवर्नमेंट एग्जाम में बैठोगे आप सब, कैसे कंपटीशन एग्जाम में जाओगे? मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन आज से आपको गांठ बांध लेना है। तो छोटी छोटी नॉलेज बहुत कुछ है, बहुत जगह काम आती है। पॉलिटी अंडर द गवर्नमेंट्स, नहीं यार डेफिनेशन समझ में नहीं आया। खुशी सोनी जी कह रहे हैं शासन जहां पर रूल किया जाता है। निशिका जी कह रहे हैं सामाजिक समूह, समूह को, नहीं यार ये भी नहीं। और बताओ जरा, और बताओ। स्टेट के एलिमेंट्स क्या हैं, किन से स्टेट मिलके बना हुआ है, पता है किसी को? I mean to say that in political science country denote by state. हाँ ये तो ठीक है दीपांजलि जी राय, लेकिन मैं पूछ रहा हूँ कि स्टेट के एलिमेंट्स क्या हैं, स्टेट बना कैसे है, कैसे स्टेट है, जनता से बना, लोगों से बना हुआ है, तो स्टेट हम कहते किसे हैं? सचिन जी बिल्कुल हाँ, जहाँ पे रूल एंड रोल होता है, बिल्कुल गवर्नेंस का रूल एंड रोल होगा, वही स्टेट हमारा। अच्छा और बताइए, जनता से, बिल्कुल जी, बट स्टेट को चलिए मैं ही बता देता हूँ, समझते हैं पहले हम। देखिए अच्छा मुझे एक बात बताइए पहले फटाफट, ये जो यूपी है, बिहार है, झारखंड है, उड़ीसा है, मध्य प्रदेश प्रदेश है, क्या ये स्टेट है या नहीं है? जल्दी बताइए, यस या नो में जवाब दीजिए फटाफट। ये यूपी, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, झारखंड, ये सब जो है ये स्टेट है या नहीं है? यस, दीपांजलि जी कह रहे हैं यस है। अच्छा, दिल्ली वगैरह, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड, ये सब स्टेट है? जल्दी बताइए फटाफट। यस, सचिन्नू जी कह रहे हैं वेरी गुड, बहुत अच्छा डेफिनेशन दिया आपने। मोहम्मद रजब जी कह रहे हैं यस सर ये सब स्टेट ही है। सिखा जी कह रहे हैं नहीं सर ये स्टेट नहीं है। अच्छा जी, ऑब्वियसली, हाँ हाँ, यानी कि स्टेट है ये सब। चलिए आज हम बताते हैं आपको कि स्टेट क्या होता है। नो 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 ज्योतिष, अच्छा कोई बात नहीं, चलिए हम बता देते हैं, क्या बात, कोई दिक्कत नहीं, चलिए हम बता देते हैं कि स्टेट कहते किसे हैं। तो ये सबसे पहली बात तो ये है कि स्टेट की भी एक डेफिनेशन है, और जिसको हम कह रहे हैं ना कि यूपी, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, प्रदेश भारत के अंदर 28 स्टेट है। दोस्तों ये स्टेट नहीं होता, इसको एक यूनिट कहा जाता है। हमारे जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था, आपको पता है, अभी दोस्तों जब हम सीजीडीआई पढ़ाऊंगा आपको, मैं कॉन्स्टिट्यूशन जब पढ़ाऊंगा उसमें समझाऊंगा ये, ठीक है। आर्टिकल, संविधान का जो आर्टिकल एक है वो क्या कहता है? संविधान का जो आर्टिकल एक है, आर्टिकल वन, टोटल 395 आर्टिकल था ना भाई, जब संविधान लागू हुआ था 395 आर्टिकल था। तो आर्टिकल जो वन है वो क्या कहता है? आर्टिकल वन कहता है India that is Bharat shall be a union of state. India जो कि भारत है एक राज्यों का संघ होगा। क्या जो भी जितने अब हम जिनको ये कहते हैं उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड, ये सब, ये सब एक भारत जो है ना, ये भारत, भारत यानी कि इंडिया जो है, इंडिया इसकी यूनिट्स है, इसकी यूनिट्स है। कौन सा, जो भी हम 28 जिनको हम स्टेट कहते हैं, ये स्टेट नहीं है, स्टेट तो भारत है। समझ में आया? मैं जो बता रहा हूं पहले वो समझना। As a political science student ये बात आपको पता होना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल बंदा यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड को स्टेट कह देगा वो, ठीक है। चलिए समझते हैं हम। तो भारत यानी कि इंडिया, मैं बोलूंगा कि इंडिया जो है वो स्टेट है, ना कि यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड वो स्टेट है, नेशन स्टेट। कैसे समझते हैं यहाँ पे देखो, जो भी 28 जो वगैरह जो है हमारे यूनिट्स वगैरह, उनको अपनी सुविधा के लिए हमने अपनी कन्वेंस के लिए उनको स्टेट कह दिया है। कैसे कह दिया भाई, चलिए समझते हैं। देखिए ये दोस्तों है स्टेट। स्टेट उसी को कहते हैं हम जिसके पास चार चीजें होती हैं। पहला पॉपुलेशन हो, पॉपुलेशन हो, पॉपुलेशन को रहने के लिए लैंड हो, लैंड हो, ठीक है। एंड तीसरा पॉपुलेशन को रेगुलेट करने के लिए गवर्नमेंट भी हो। क्या हो? गवर्नमेंट भी हो। अब गवर्नमेंट भी होगी, चलिए भाई समझ गए यहाँ पे हम। एंड फोर्थ जो है यही सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके कारण से इंडिया को एक स्टेट बनाया गया है। और ये सब जो है ना यूनिट्स, ये सब स्टेट एक्चुअल में होते नहीं है, जिनको हम कह रहे हैं स्टेट, वो है सोवरेनिटी। क्या है? सोवरेनिटी। चलिए मैं बता दूं इसका मतलब क्या होता है। पॉपुलेशन मतलब क्या होता है? पब्लिक यानी कि जनता यानी कि लोग, लैंड मतलब भूमि हो, गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट मतलब सरकार हो। इसका मतलब होता है संप्रभुता। क्या होता है इसका मतलब? संप्रभुता। संप्रभुता मतलब होता है जब कोई भी स्टेट अपने इंटरनल और एक्सटर्नल रूप से बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट हो, उसके ऊपर कोई भी पावर नहीं हो, उसके ऊपर कोई भी पावर नहीं हो। समझे जो मैं यहाँ पे कह रहा हूं। अब हम समझते हैं कि कैसे यूपी, बिहार, झारखंड ये सब एक स्टेट नहीं है। भारत में टोटल 28 स्टेट है। अब जाके 28 हो गया, आपको पता होगा है ना, क्योंकि जो लद्दाख वगैरह है आपके, जम्मू भी, जम्मू कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर जो है आपके, वो क्या बन गए हैं, यूनियन टेरिटरी बन गए, केंद्र शासित प्रदेश बन गए, जिसके कारण आपके 28 ही स्टेट बचे हैं। पहले 29 स्टेट हुआ करते थे जम्मू कश्मीर को मिला के। तो ये आपको 28 स्टेट है। ये सब मैंने बताया आपको, ये सारे 28 जो है, ये सारे, ये सब यूनिट्स हैं, भारत इंडिया की यूनिट है। इंडिया एक स्टेट भारत के, पूरे भारत में जनता भी है, भूमि भी है, सरकार भी है, है ना, और वो सरकार इंडिपेंडेंट भी है, सोवरेनिटी उसके पास है। वो अपने इंटरनल, अपने देश के अंदर किसी भी लोगों के, किसी भी ग्रुप्स के दबाव में भी नहीं है, और बाहर से America, UNO, Britain, France, Russia किसी भी कंट्रीज के दबाव में नहीं है, और ना ही कभी भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि हम सोवरेनिटी स्टेट है, हम स्वतंत्र स्टेट है, स्वतंत्र राज्य है। अब याद करो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, 1947 से पहले भारत यानी कि इंडिया जो है उसके पास ये तीनों चीज तो थी हमारे पास, यानी कि इंडिया के पास, उसके हमारे पास, लेकिन ये नहीं था, ये था अंग्रेजों के पास, इसलिए हम सोवरेनिटी नहीं थे, ठीक है। यानी कि हम एक स्टेट नहीं थे, हम ब्रिटिश स्टेट थे। क्या थे हम? ब्रिटिश स्टेट, यानी कि ब्रिटिश इंडिया थे हम। कभी आपने बुक में लिखा देखा होगा ब्रिटिश इंडिया है, ब्रिटिश स्टेट, ये क्लियर है। अब ये 28 जो है ये स्टेट क्यों नहीं है भाई? अभी मैंने आपको क्या बताया कि सोवरेनिटी का मतलब होता है कि वो अपने इंटरनल और एक्सटर्नल रूप से बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो, उसके ऊपर कोई भी पावर ही ना हो। अब हम लेते हैं दिल्ली। दिल्ली चलो अपने आप ही स्टेट तो है ही नहीं यार, वो तो यूनियन टेरिटरी है, है ना। हम लेते हैं बिहार का। बिहार एक स्टेट है नो डाउट, इसके पास जनता भी है, भूमि भी है, है पॉपुलेशन भी है, लैंड भी है, गवर्नमेंट भी है, लेकिन इसके पास खुद की अपनी टोटल सोवरेनिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि बिहार के ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट बैठी है, ये हमारी स्टेट गवर्नमेंट है। तो जितने भी होते हैं ये सब जो गवर्नमेंट है, स्टेट यूनिट्स की जो गवर्नमेंट है, है ना, आप political science के स्टूडेंट हो इसलिए आपको ये बात पता होना चाहिए, वरना ये बात थोड़ी किसको पता होता है। वो सब यूपी बिहार झारखंड सब ये बोल गए राज्य ही है, पागल बना रहा है मैं ये। अब समझ में आया आपको स्टेट क्यों नहीं है? क्योंकि इनके ऊपर भी एक पावर है। ये सब की जो यूनिट्स की जो सरकार है, जो भी स्टेट गवर्नमेंट है, इनके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट होती है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर कोई सरकार नहीं होती, इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट किसकी सरकार है? पूरे भारत की सरकार है। इसलिए स्टेट क्या हुआ? पूरा भारत स्टेट हुआ, ना कि यूपी बिहार झारखंड स्टेट हुए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सोवरेनिटी नहीं है। अब मैं एग्जांपल लेता हूँ, मान लो जहाँ पे आपका घर है, जहाँ पे आप घर पे बैठ कर फोन में वीडियो देख रहे हो नहीं, ताका झांकी कर रहे हो, अब वो जगह है वहां पे, तो उस जगह पे पॉपुलेशन मान लो आपके पूरे घर में छह सात आठ दस परिवार जो परिवार है, आपकी फैमिली है, वो पॉपुलेशन हो गए। आपके घर की बात कर रहा हूं मैं। आपके घर में भूमि जमीन भी है, पच्चीस गज, दस गज, पचास गज, सौ गज, जो भी होगा, लैंड भी है। और सरकार आपके घर में आपके फादर जी है ना, या आपके घर में जो भी बुजुर्ग होंगे वो गवर्नमेंट बन गई उनकी। ये तीन चीज होगा। लेकिन क्या आपके पास ये है या मेरे पास ये है सोवरेनिटी? मैं जो कहूंगा क्या मेरी बात सब मान लेंगे? क्या मैं इंटरनल या एक्सटर्नल उससे इंडिपेंडेंट हूँ? आज ही घरे बोल दूंगा मम्मी मेरे को वो लड़की पसंद आ गई, शादी करनी है, अरे भाग कुत्ते यहाँ से, मम्मी गाल देके भगाना स्टार्ट कर देगी। क्यों? इंडिपेंडेंट थोड़ी यार, मजाक कर रहा हूँ, लेकिन सिंपल आपको ये बताना चाहिए कि सोवरेनिटी यानी कि इंडिपेंडेंट का मतलब ही ये होता है कि अपने इंटरनल और एक्सटर्नल रूप से हम इंडिपेंडेंट हो, जो कि ये सारे जो यूनिट्स ही नहीं है। इसलिए हमको हमने इनको एक यूनिट किया है, लेकिन आज हम अपनी कन्वेंस के लिए इनको स्टेट के नाम से भी कहते हैं। क्लियर है? बाहर आप बोलेंगे स्टेट और कंट्री, दोस्तों स्टेट और कंट्री बोथ आर सेम, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। समझ में आया? स्टेट और कंट्री, क्योंकि स्टेट भी एक स्टेट इंडिया ही है और कंट्री इंडिया ही है, ठीक है। लेकिन जो सारी ये जो है ये सब एक यूनिट है। किस किस को समझ में आया ये टॉपिक, मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। किस किस को ये टॉपिक समझ में आ गया है, जल्दी बताएं। क्या आज पहली बार पता चला ये सारी बातें? मेरे को आ गया, आहा क्या बात है। और किस किस को समझ में आ गया कि ये सब मिला के पॉपुलेशन, लैंड, गवर्नमेंट, सोवरेनिटी, जब ये चार होगा, अब हमारे पास आपके पास थोड़ी सोवरेनिटी है, हैं? मोदी जी आते हैं बोलते हैं नोटी बंदी, है कौन सी बंदी? नोटबंदी। अब नोट नहीं चलेगा तो हम सब लाइन में खड़े होते हैं ना, हम बोलते हैं कि नहीं हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे कि नोटबंदी हुआ है, हम तो यही नोट चलाएंगे। क्यों? मोदी जी के पास पुलिस का डंडा ऐसा है, सोवरेनिटी है, इंडिपेंडेंट है, कानून है, लॉ है, पुलिस का डंडा है। समझे दोस्त? समझ में आ गया सबको? चलिए समझ में आ गया ना सबको? चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा, क्या बात है, सबको समझ में आ गया, सबके सब इंटेलिजेंट हो। चलिए फटाफट लिख दो एक बार कमेंट बॉक्स में, सर बहुत समझ में आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। चलिए क्या बात है दोस्तों, सबको समझ में आ गया। चलिए Kokab Khan ji, Sandhya ji very good, Madhu ji, Nishika ji, चलिए रजनीश जी हो गए, शिखा जी हो गए, आतिफ खान बिल्कुल वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छा, दीपांजलि जी, चलिए सबको समझ में आ गया, प्रदीप जी को भी आ गया, क्या वेरी गुड, सबको सबको समझ में आ गया है। तो यहाँ पे हमारा हो गया। अरे यार हम तो डेफिनेशन पे थे यार, हमको समझाना पड़ेगा आपको, क्या करें, आपको बेसिक जानकारी नहीं देंगे ना तो मजा नहीं आएगा मुझे यार। मैं चाहता हूँ सब कुछ जानकारी दूँ ना आपको, पढ़ाने का मजा ही तब आता है। चलिए ये तो हो गया गार्नर, जो क्या कह रहे हैं कि जो पॉलिटिक्स है ये स्टेट पे इसका बिगन होता है, इसकी शुरुआत होती है और स्टेट पे ये एंड हो जाता है, खत्म होता है। गेटल क्या कहते हैं? गेटल कहते हैं कि राजनीति राज्य के अतीत, राज्य के पास, स्टेट के पास्ट के बारे में बताता है, स्टेट के प्रेजेंट के बारे में बताता है और स्टेट के फ्यूचर के बारे में बताता है। राजनीति राज्य के अतीत, वर्तमान और भविष्य की जानकारी देता है, यानी कि इतिहास के बारे में बताता है, यानी कि हम इसकी स्टडी करते हैं इसके अंदर, ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। तो यहाँ तक तो पहले हम फटाफट इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी समझा देते हैं डेफिनेशन के साथ, ताकि दोस्तों को उन्हें दिक्कत ना हो। इंग्लिश मीडियम में आते हैं हम फटाफट, ये रहा दोस्तों, चलिए फटाफट नोट डाउन कर लेना, कोई भी दिक्कत ना हो। बाकी जो नोट्स है, जैसे वीडियो खत्म हो जाएगी मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जहां पे आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हो। बाकी जो ऑर्डर करने के लिंक है वो तो डिस्क्रिप्शन में है ही है। हन्ना आरेंट ये कहते हैं कि विंग पॉलिटिकल और living within the police means that nothing will be decided by force, कोई भी कुछ भी फोर्स के द्वारा डिसाइडेड नहीं किया जाएगा। यूज और वायलेंस किसके द्वारा? Instead every decision will be made through negotiations, बातचीत के द्वारा बनाया जाएगा। The human condition कब? यानी कि डिस्कशन ऑफ ह्यूमन कंडीशन, उनकी जो बुक का नाम है 1959 में आई थी, उन्होंने हन्ना आरेंट ने ये सारी बातें उसमें कही है। डेविड ईस्टन, जो बच्चे हिंदी मीडियम, ये ये मत सोचना कि मैं कुछ समझ रहा हूँ, ये हिंदी मीडियम में ठीक है आपको इंग्लिश के मीनिंग पता ना हो, ये भी थोड़ा समझा करो अच्छे से, बड़ा मजा आ जाएगा। डेविड ईस्टन ये क्या कहते हैं, political is concern with the official allocation of the क्या राइट टू वैल्यूज। मैंने बताया था ना आपको, ये अधिकारों के आवंटन की बात करते हैं, ये वैल्यूज को डिवाइड करते हैं और ये कहते हैं कि सबको इस तरीके से बांटो कि सब उसको स्वीकार कर ले। सिंपल बात है कि ऐसे कानून बनाओ, ऐसे लॉज बनाओ जिससे सब के सब एग्री हो, सब सहमत हो। अरे काहे झगड़ा फसाद होगा समाज के अंदर, काहे हमारे फार्मर्स रोड पे आकर लड़ेंगे इतना, है समझे ना दोस्त। चलिए अब मोदी जी भाई ऐसा कानून बना दिया कि हमारे किसान को दिक्कत है भाई, तो मोदी को थोड़ा समझना चाहिए भाई, और बातचीत के द्वारा ही मामला सोल्व होता है, हम तो ये मानते हैं। सोल्टू, अब ये सोल्टू क्या कहते हैं कि every political person is related to someone who has a sense of responsibility. हमने बताया था ना आपको, जिसके पास भी सेंस है रिस्पॉन्सिबिलिटी की, उसी से रिलेटेड है क्या politics. Garner, politics begins and ends with the state. Gettel, politics is the study of the past, present and future of the state. Clear है? जल्दी बताइए दोस्तों, किस किस को क्लियर है भाई स्टेट? ये सब जो हम बताए हैं पॉलिटिक्स की डेफिनेशन क्लियर है? चलिए बहुत अच्छा। ये सोवरेनिटी क्या होता है? सोवरेनिटी का मतलब होता है जो अपने देश संप्रभुता, यानी कि इंटरनल और एक्सटर्नल रूप से, अपने आंतरिक और बाहरी रूप से जब देश स्वतंत्र हो। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले क्या हम इंडिपेंडेंट थे? नहीं थे, तो हम सोवरेनिटी नहीं थे, हम एक स्टेट नहीं थे, हम ब्रिटिश स्टेट थे। अब हम इंडिपेंडेंट है तो हम सिंपल एक स्टेट है, नेशन स्टेट है, हम राष्ट्र राज्य है। चलिए बहुत अच्छा, चलिए क्लियर है, डेफिनेशन क्लियर है, है ना। जो हिंदी मीडियम वाले हैं तो उनको तो कोई दिक्कत है ही नहीं भाई, इंग्लिश मीडियम वाले को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो हिंदी हो या इंग्लिश हो, सबका साथ सबका विकास होगा। जी सर आ गया, चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो ये जो चैप्टर कुछ बच्चे समझ रहे हैं कि चैप्टर कौन सा है भाई, ये चैप्टर B.A Program का भी है, B.A Political Science Honours का भी है। पहली क्लास के अंदर ही जो फर्स्ट चैप्टर होता है वो सभी के लिए आता है, ये तभी हम पहली क्लास एक साथ ही ले ली सभी बच्चों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट डेफिनेशन महात्मा गांधी जी दे रहे हैं। महात्मा गांधी जी क्या कहते हैं? महात्मा गांधी जी कहते हैं पता है क्या, कि हम इंसान जैसे एक सांप देखा आपने, सांप, सांप की कुंडली जो होता है, मदारी आता है बजाने के लिए अपने उसके अंदर लेकर वो, तो सांप का जकड़ा हुआ होता है, उसमें से निकलता है, उस सांप को ऐसे घूमा होता है, पूरा जकड़ा हुआ होता है। महात्मा गांधी जी कहते हैं जिस तरीके से सांप कुंडली के अंदर जकड़े के हुआ पूरा बंधा हुआ बैठा हुआ होता है, उस तरीके से पॉलिटिक्स ने भी पूरे इंसानों को अपने में बांध रखा है। कैसे कहते हैं भाई? महात्मा गांधी वंस रिमार्क्ड, महात्मा गांधी ने एक बार रिमार्क यानी कि टिप्पणी कहा था, उन्होंने एक बात एक बार बात कहा था क्या, That politics has held us like a snakes. समझ में दोस्त, पॉलिटिक्स ने हमें सांप की तरह जकड़ रखा है। सांप कैसे जकड़ लेता है पूरा, जहां भी लपटेगा पूरा घूम जाएगा यूं करके, हैं। तो पॉलिटिक्स ने भी हमें चारों तरफ से जकड़ा हुआ है। कैसे जकड़ा हुआ है, है ना, होरोस्कोप कर रखा है। क्या कर रखा है, होरोस्कोप, जकड़ा हुआ है, पूरा जकड़ा हुआ है। होरोस्कोप मतलब क्या होता है, जकड़ना, जकड़ लिया है। And there is no other way to deal with it, और हमारे पास कोई रास्ता ही नहीं है इससे बाहर निकलने का। सांप एक बार जकड़ लेगा ना दोस्त तो मार कहीं काट कहीं छोड़ेगा। ऐसे ही पॉलिटिक्स, अब आप सोचो पॉलिटिक्स के जकड़ा हुआ है, आप क्या ग्रुप में डिसीजन नहीं लेते हो दोस्त? क्या ग्रुप में डिसीजन ले करते हो, डिसीजन करते हो, डिसीजन मेकिंग करते हो, ग्रुप में डिसीजन भी लेते हो, हैं? आ, अपने इंटरेस्ट के लिए काम करते हो, अपने अपने आप को आगे निकालने के लिए काम करते हो। आप चाहते हो आपकी भाई मेरी बात वो मान ले, हैं? थोड़े से हमारे अंदर लालचपन भी होता है। सब इंसान चाहता है कि अपने आप को आगे निकलूं, अपने संबंध अपने रिलेशन उसके साथ बनाऊं जिससे मेरा फायदा हो। तो ये सब पॉलिटिक्स की तो बातें हैं। तो जब ये सब आप करते हो तो काहे नहीं भाई आप सब पॉलिटिक्स रिलेटेड हुए। तो क्लियर है ना डेफिनेशन। चलिए दोस्तों, no society can survive without any structure of political organisation and collective decision. कोई भी ऐसी सोसाइटी नहीं है दोस्त जो कैसे विदाउट पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, बिना पॉलिटिकल संगठन से सर्वाइव कर ले, राजनीतिक संगठन से, ना ही कलेक्टिव डिसीजन से, ना ही सामूहिक रूप से। ऐसा तो कोई है नहीं कहीं पर भी सामूहिक रूप से बैठकर डिसीजन ना हो। आ, हमारे संसद भवन में क्या होता है, आज ना दोस्तों हाई हल्ला होता है भाई, लेकिन संसद भवन पार्लियामेंट को बनाया किस लिए गया है? ताकि वहां पे बैठ के डिसीजन मेकिंग हो, तीन तलाक जैसे कानून पे, देश की सरकार पे, जो भी गलत गलत कानून वगैरह है उन सब के ऊपर हो, समझे। वो दस तीन तलाक का मतलब ऐसा नहीं है यार कि हाँ महिलाओं के प्रति भी, जैसे कि उनके शिक्षा के लेके, उजागर के लिए, रोजगार पे बने, देश के विकास के लिए बने हैं, ये सब पे बनेगा तभी तो देश आगे बढ़ेगा दोस्त। चलिए, society that wants to preserve its existence, क्या it is necessary to take care of the क्या डाइवर्स नीड्स एंड इन क्या था यहाँ पे इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर। तो इसलिए जितने भी ये सब ऑर्गेनाइजेशन वगैरह है, इनका एक जो भी एग्जिस्ट करते हैं धरती के ऊपर, तो ये सब बात जरूरी हो जाता है कि इन सब के इंटरेस्ट को पूरा करना जो भी मेंबर इस सोसाइटी के एक जिम्मेदारी से हो जाती है। हमारी जिम्मेदारी है ऑर्गेनाइजेशन में जुड़े रहना और ऑर्गेनाइजेशन के काम में हमारी जिम्मेदारी पूरी करना। तो हम एक इंटरकनेक्टेड है। अगर मैं आपको सिंपली बताऊं तो पॉलिटिक्स का और सोसाइटी का गहरा संबंध है। क्यों? क्योंकि पॉलिटिक्स विदाउट सोसाइटी के रह नहीं सकती और सोसाइटी को रेगुलेट करने के लिए पॉलिटिक्स जरूरी है। तो हुआ ना दोस्तों सोसाइटी और पॉलिटिक्स में गहरा संबंध, यही बात समझाना चाहते हैं हमारे महात्मा गांधी जी। चलिए दोस्तों, आई होप कि आप समझ गए होंगे।
तो यहाँ बताया गया था finally a great Greek political philosopher Aristotle who is called the father of politics. मैंने आपको बताया दोस्तों, who is called the father of politics. Clear है दोस्तों, कोई डाउट यहाँ तक? कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्त, खत्म। देखो थिंकर्स के बीच दोस्तों समझ में आ गया है, थिंकर के जो व्यूज हैं समझ में आ गया सबको? यस यस, हर इंसान पॉलिटिक्स खेलता है, बिल्कुल खेलता है भाई, हर इंसान पॉलिटिक्स खेलता है। चलिए संध्या जी, जो इंग्लिश की क्लास अगर शायद आपने लिया नहीं है, रोजाना हर रोज इंग्लिश की क्लास दो बजे होती है इसी चैनल के ऊपर, मैं खुद लेता हूँ। हर रोज दो बजे इंग्लिश की क्लास होती है, ग्रामर की क्लास चल रही है, ठीक है। सर क्लास कब तक चलेगी? जब तक ये जाओ, जब तक क्लास लूंगा मैं। बिल्कुल लखवीर जी, क्लास आज से ही स्टार्ट हुई है और आज से रोजाना इसी टाइम पे मिल जाना, प्रेजेंट हो जाना, ठीक है, आठ बजे। चलिए आज की क्लास जैसे टॉपिक खत्म हो जाए, ठीक है, आगे आते हैं, थोड़ा देखते हैं टॉपिक कहाँ तक जा रहा है अभी, लेकिन चैप्टर दोस्तों खत्म कर देंगे हम आज ही भाई, चैप्टर आज खत्म करूंगा मैं, आज कोई जाएगा नहीं छोड़ छाड़ के। बट इस पॉलिटिक्स जो टॉपिक है ना, ये आज खत्म कर देंगे हम। बट इस पॉलिटिक्स जो टॉपिक है वो आज खत्म कर देंगे हम, ठीक है, बिल्कुल सारे चैप्टर खत्म करूंगा, टेंशन मत लेना आप सब। देखो डेफिनेशन हमारे हो गए, थिंकर्स के व्यूज वगैरह हो गए, अब आगे देखते हैं हम। चलिए क्लियर है। ट्वेल्थ क्लास की ग्रामर की जो टाइम है वो दो बजे है, दो बजे, ठीक है। चलिए, और एक सबको बताना चाहता हूँ एक खास इंफॉर्मेशन कि जो जो बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो मेरी क्लास लेना चाहते हैं, नीचे लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर टेलीग्राम का, तो टेलीग्राम का जो चैनल है हमारा उसको ज्वाइन कर ले। जो भी इंफॉर्मेशन आएगी मैं टेलीग्राम में दे दिया करूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम का जो लिंक है, ठीक है, बिल्कुल। चलिए फटाफट हम आगे इसको डिस्कस करते हैं, है ना, बात तो बाद में भी कर लेंगे हम, पहले आगे डिस्कस करते हैं हम। और तो डेफिनेशन हमारा खत्म हो गया भाई। डेफिनेशन के बाद हमारा आता है नेक्स्ट पार्ट। अरस्तु को ये मानना है, अरस्तु को हमने क्या कहा कि अरस्तु को ही यूनान में क्या कहा था, बहुत बुद्धिमान था, लेकिन फिर भी महिलाओं को कुछ नहीं मानता था। ये बोलता था महिलाओं के अंदर बुद्धि नहीं होती शासन करने का, स्लेव्स जिनका काम होता है लोगों का सेवा करना है, सर्विस प्रोवाइड करना, एंड तीसरे आपके फॉरेनर्स, ये तीनों को हटा दिया करता था। पॉलिटिक्स में कैलकुलेट ही नहीं करेंगे इनको, ये सब ऐसा ही है, यही कहता अरस्तु का, अरिस्टोटल का। तो ये तो बात दोस्तों हो गया, इसने अपने पॉलिटिक्स नामक यानी कि राजनीतिक नामक एक बुक लिखी हुई जिसमें सारी उन्होंने बात कही है। दोस्तों ये पूरी इसकी जो बुक है राजनीति, जब मैं ग्रेजुएशन में था तो मैंने दोस्तों लाइब्रेरी में जाके पूरी बुक पढ़ डाल दी इसकी। अच्छी थोड़ी बात भी है, थोड़ी दोस्तों कहीं पे इसको क्रिटिसाइज भी किया गया है, ठीक है।
तो ये क्या कहता है, ये कहता है कि जो है ना ये पॉलिटिक्स जो है ये सर्वोच्च विज्ञान है, सर्वोच्च विज्ञान है, क्योंकि इसके अंदर ये कहा है कि राजनीतिक वैधानिक रूप में यह निर्धारित करती है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। यानी कि ये बता रहा है पॉलिटिक्स का मतलब, ये पॉलिटिक्स हमें ये बताती है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। क्लियर दोस्तों, पॉलिटिक्स हमें ये बताता है कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, कोई क्लियर, कोई दिक्कत? चलिए दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है। एक मिनट दोस्तों, भाई गिर गया था यार। चलिए कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। तो ये हो गया अरस्तु के अकॉर्डिंग। अब क्या बताता है भाई, अब ये अरस्तु कहता है कि मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है। अरस्तु कहता है कि मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है। राजनीतिक प्राणी का मतलब ये होता है कि जितने भी मनुष्य हैं वो कहीं ना कहीं एक स्टेट के अंदर रहते हैं। तो राजनीतिक प्राणी हम उसे कहते हैं, एक पॉलिटिकल क्रिएचर कह लो आप, उसे कहते हैं पॉलिटिकल एनिमल कह लो, है ना, पॉलिटिकल एनिमल है जो कि हम एक कहीं ना कहीं स्टेट में रहते हैं। जो स्टेट में नहीं रहेगा वो इंसान नहीं होगा, या तो वो सुपरमैन होगा, या तो वो भगवान होगा, है ना, या तो वो कोनो जानवर वगैरह होगा जो कहीं भी भटकता रहता है। जो इंसान होगा वो किसी न किसी बाउंड्री के वाले एक स्टेट में रहेगा। ये कहना है अरिस्टोटल का। क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं। अब क्या हुआ, प्राचीन यूनान में राजनीति का प्रयोग क्षेत्र तो बहुत विस्तृत था, परंतु राजनीति जुड़े लोग बहुत छोटे थे, बहुत कम लोग हुआ करते थे। मैं बताया ना आपको क्यों लोग कम लोग हुआ, लोग कोई जुड़ा नहीं होता था। तो राजनीति के बारे में लोग जाना तो करते थे, लेकिन जो लोग थे पॉलिटिक्स के अंदर जुड़े हुए लोग, वो काफी कम हुआ करते थे। क्यों कम हुआ करते थे, मैंने दोस्तों आपको यहाँ पे बताया, देखिए। चलिए देखिए क्यों कम हुआ करते थे, क्योंकि इसमें वुमेन्स हो गए आपके, है ना, वुमेन्स वगैरह हो गए आपके, फॉरेनर्स हो गए, स्लेव्स हो गए, उनको पॉलिटिकल में ऐसा पॉलिटिकल राइट नहीं मिला हुआ था, जिसके कारण से वो डिसीजन नहीं ले सकते थे, नहीं दे सकते थे। ठीक है, यानी कि डेमोक्रेसी, यानी कि जो रूलिंग हो रही है उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते थे। तो यहाँ तक क्लियर है आपका पार्ट, कोई भी डाउट नहीं। तो ये आपको मैंने यहाँ पे बता दिया, चाहे हिंदी मीडियम हो, मैंने बताया ना आपको क्या है। देखो क्या कहा है उसने, he also said that man used to be political as a political animal, एक पॉलिटिकल एनिमल है। तो एंशिएंट ग्रीक के अंदर ये सभी बात बताया गया, लोग जुड़े होते थे, यानी कि लोगों में पॉलिटिकल को लेकर व्यूज थे, लेकिन वो पॉलिटिकल में पार्टिसिपेट वो नहीं कर पाते थे। इस कारण से पॉलिटिकल का जो पूरा दायरा था, जो पूरा स्कोप था, वो काफी लिमिटेड हो रखा था। क्योंकि वुमेन्स वगैरह हो गए, जो आपके स्लेव्स हो गए और फॉरेनर्स हो गए, इनको कोई भी राइट्स नहीं दिया गया था। ठीक है, यहाँ तक दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए आगे समय के साथ क्या हुआ कि पॉलिटिकल का जो मीनिंग है दोस्तों वो चेंज होता चला गया। पॉलिटिकल का जो मीनिंग है वो चेंज होता चला गया। ए, बिल्कुल बिल्कुल यार, एक ही बात कहूंगा मैं कि हम टीचर लोगों को कुछ नहीं चाहिए होता है दोस्त, आप सबका प्यार मिल जाए बहुत है। थैंक यू भाई, D D D K D K everyone please, है ना। जितने भी लोग जुड़े हुए हैं यार, प्लीज एक ही बात कहूंगा आप सबसे कि जहां तक हो सके इस वीडियो को थोड़ा शेयर करना, जहां तक हो सके। हर बंदा फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन लेगा इस चैनल के माध्यम से। मेरा मकसद आप सबको पढ़ा के आगे बढ़ाना है, ठीक है। सेम टाइम पे कल लगेगी सीजीडीआई की क्लास, ठीक है, सीजीडीआई की क्लास कल लगेगी सेम टाइम पे, बिल्कुल। बस मैं आप सबसे एक ही बात कहूंगा, आपको पता है मैं आज अपने छोटे वाले भाई से और अपने पापा मम्मी से कह रहा था, पापा एक बात बताऊं कि मैं मेहनत तो बहुत करता हूँ लेकिन सब सफलता नहीं मिलती, क्योंकि भारत के अंदर कुछ भी ऊटपटांग हरकतें कर दूंगा जल्दी से वायरल हो जाओगे। लेकिन दोस्तों हम तो टीचर लोग हैं भाई, कितना भी मेहनत कर लो यार, इतना मेहनत करते हैं फिर भी नहीं लगता यार। हाथ जोड़ के विनती करूंगा जहां तक हो सके इस वीडियो थोड़ा शेयर करना, जहां तक हो सके प्लीज दोस्तों, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा आते हैं यार, कोई बात नहीं, मैं जानता हूँ दोस्तों आप सब मेरे प्यारे भाई बहन दोस्त हो, पक्का शेयर करोगे। दो मिनट यार, हम सब कुछ काम कर लेते हैं, आप पक्का आप भी सोचोगे यार सब तो ऐसे ही कहता है, ये भी ऐसे ही बोल रहा है, क्या जा रहा है शेयर करने, करना दोस्तों आज शेयर, जो भी जरूरतमंद लोग हैं उनको बोलना, जोड़ना थोड़ा चैनल से। चलिए आगे दोस्तों, यहाँ पे क्या है, आ, हमने यहाँ पे देखा था ये वाला पॉलिटिकल एंगल वाला बात हो गया। हाँ चलिए यहाँ पे देखो क्या है, with the rise of modernism. दोस्तों एंशिएंट पीरियड का जो भी थ्योरी है हमने वो पढ़ लिया, अब हम थोड़ा मॉडर्निज्म पे आते हैं। अब हम आधुनिकता में आ गए हैं, अब हम मॉडर्निज्म आधुनिक समय में आ गए हैं। अब आधुनिक देखो जैसे समय बीतता गया वैसे ही वैसे ही जो इसकी डेफिनेशन है पॉलिटिक्स की वो चेंज होते चले गई, डेफिनेशन जो है पॉलिटिक्स की वो चेंज होते चले गई, ठीक है, ठीक है। जैसे ही क्या हुआ, बिल्कुल बिल्कुल, चलिए बहुत बहुत अच्छा। चलिए तो जैसे जैसे जो समय बीतता चला गया तो जो डेफिनेशन है पॉलिटिकल की वो चेंज होते चले गए। क्यों? क्योंकि अब मॉडर्न समय में आ गए। तो अभी तक जो भी हम पढ़ रहे थे वो सब के सब एंशिएंट पीरियड में पढ़ रहे थे ब्रिटिश पॉलिटिक्स के बारे में। अब ब्रिटिश पॉलिटिक्स के बारे में हम जैसे मॉडर्न पीरियड पीरियड में आएंगे, अब हम जानते हैं कि मॉडर्न पीरियड में क्या हुआ था, ठीक है। चलिए जो बच्चे पहले हमारे प्यारे भाई बहन दोस्त हमारे जो हिंदी मीडियम में है, पहले उनको मैं बता दूं फटाफट, है ना, किसी भी मीडियम कोई भी दिक्कत आने नहीं दूंगा, टेंशन बिल्कुल मत लेना, ठीक है। बस पेशेंस नाम की चीज होती है, हमेशा बनाए रखना, बहुत आगे जाओगे लाइफ के अंदर। आधुनिकता के उभार के साथ राजनीतिक का जो शब्द है ना, पॉलिटिकल का जो वर्ड है, राजनीतिक वर्ड जो है, इसमें चेंज बदलाव आता चला गया। इस प्रकार क्लासिकल जो ग्रीस है, ग्रीस राजनीतिक शब्द जो समुदाय से रिलेटेड था, समुदाय से जो संबंधित था, आगे चल के इसकी मीनिंग जो डेफिनेशन उसमें चेंजेस आ गए। और चेंजेस इस तरीके से आया कि फैसला लेना तो जरूरी है और सभी कम्युनिटी के लोग उसमें पार्टिसिपेट करें, ये तो हुआ। लेकिन हुआ कि मॉडर्न पीरियड के अंदर पॉलिटिक्स प्लस पावर जोड़ दिए गए, यानी कि मॉडर्न पीरियड के अंदर पॉलिटिक्स, राजनीति राजनीतिक तो है ही है, प्लस पावर को और जोड़ दिया गया। अब ये कहा गया कि लोग तो शासन कर ही रहे हैं एंशिएंट पीरियड के अंदर, अब जब मॉडर्न पीरियड में आ गए तो भाई पॉपुलेशन बढ़ती चली गई। लोगों में एक चीज तो है भाई, कुछ काम करे या ना करे, लेकिन जनसंख्या बढ़ाने में महारत हासिल कर रखा है भाई, भारत हो जाए कोई भी कंट्री हो। तो पॉलिटिक्स के अंदर शक्ति वर्ड जोड़ दिया गया, यानी कि प्लस पावर जोड़ दिया गया। अब याद रहे, एक क्वेश्चन बनता है यहाँ पे एग्जाम के अंदर, एक क्वेश्चन आ जाता है, राजनीति का शक्ति, राजनीति का शक्ति दृष्टिकोण की व्याख्या कीजिए, समझे? यानी कि जो पॉलिटिक्स है उसका पावर अप्रोच क्या है, डिफाइन कीजिए। ये दोस्तों क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम के अंदर, याद रहे। मैं इसको भी डिफाइन करते जाऊंगा आगे, टेंशन मत लेना। यहाँ पे छोटा सा आया हुआ है ये, तो यहाँ पे आपको सिंपल बताऊंगा, मॉडर्न पीरियड के अंदर आकर पॉलिटिक्स से पावर जुड़ गया। अरे पावर काला जुड़ गया भाई, क्या पहले पावर नहीं था? पहले ही पावर था। पहले 500 लोग पॉपुलेशन हुआ करता था गांव का, 500 पॉपुलेशन में सभी लोग खुद शासन कर लिया करते थे, तो कौन दिक्कत आ रहा भाई, कोई दिक्कत नहीं आ रहा। लेकिन अब क्या है, पॉपुलेशन बढ़ गया, सभी की सोच अलग है, सबकी थिंकिंग अलग है। अब सब एक जगह कैसे बैठेगा भाई, एक ही गांव के अंदर लाखों लाखों लोग हो गए थे मॉडर्न पीरियड में। तो भाई अब हुआ ये कि सबने मिलकर सोचा कि अब हम एक सब जनता मिल जाएगा और वोट डाल देंगे, वोट डाल देंगे तो जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलेगा वो जीतेगा, वो हम सबका शासन चलाएगा। तो इसका मतलब ये होगा हम सबने उसको चुना है तो मतलब हम ही खुद शासन कर रहे हैं। जब हमने उसको भेजा है तो मतलब यही है ना कि हम ही शासन कर रहे हैं, हम ही पूरा रूल चला रहे हैं अभी भी। इसको आज के समय में इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कहा गया है, इसी को इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी किया गया है, जहां पे पब्लिक वोट डालेगी और चुने हुए जो रिप्रेजेंटेटिव है वही शासन चलाएंगे। That is known as modern democracy, government of the people, by the people, for the people, यही डेफिनेशन रहेगी। ठीक है, अब यहाँ पे राजनीति के पास जो चुने हुए जो नेता आ रहे हैं उनके पास पावर होता है, तभी तो सब जाना चाहता है राजनीति के अंदर, है स्ट्रगल ऑफ पावर। पॉलिटिक्स में जाओगे शक्ति, पैसा, power, muscle power, money power सब आ जाएगा। उसके बाद पूरी जनता आपकी मानेगी, पूरी जनता पीछे लग जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से मॉडर्न पीरियड के अंदर शक्ति को जोड़ दिया गया। क्यों? क्योंकि जो भी डिसीजन ले रहे हो, जो भी आप लॉज बना रहे हो, बना तो दो, लेकिन जब उसको कोई फॉलो ही नहीं करोगे, करेगा, कोई पब्लिक फॉलो ही नहीं करेगा, ना उसको कोई मानेगा, तो काहे बात का पॉलिटिक्स है भाई, कोई इसको मानवे नहीं करेगा तो यार। तो हुआ ये कि पावर्स को जोड़ दिया गया इसके साथ। अब पुलिस की डंडा मनवाएगी, नहीं मानेगा तो, नहीं मानोगे पुलिस की डंडा मनवाएगी, मानना पड़ेगा। मानोगे काहे नहीं, क्योंकि पॉलिटिक्स के पास पुलिस है, कानून है, न्याय है, जुडिशरी है, जस्टिस है, समझे दोस्त। तो इस तरीके से आपका पॉलिटिक्स और पावर्स मॉडर्न पीरियड में जुड़ गया। तो यानी कि एंशिएंट पीरियड की सभी डेफिनेशन को बताने के बाद अब एक पड़ाव आगे आओगे और नेक्स्ट पेज पलटोगे और नेक्स्ट पेज से स्टार्ट करोगे कि आधुनिकता के उभार के साथ, यानी कि मॉडर्न पीरियड में हमने क्या किया, पावर्स को जोड़ दिया एज अ पॉलिटिक्स, यानी कि पॉलिटिक्स के अंदर। ठीक है, कोई भी दिक्कत यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्त, यहाँ पे क्लियर है। चलिए हिंदी पर दो दो पैराग्राफ बताऊंगा, पहले पैराग्राफ ये हो गया, फिर दूसरा पैराग्राफ पे आते हैं हम, ठीक है। तो फिर मैं आ जाऊंगा इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए। ऐसे बहुत सिंपल डेफिनेशन, कोई दिक्कत भी नहीं होती इसके अंदर यार। चलिए समझते हैं। राजनीतिक हमारे सार्वजनिक जीवन का वह क्षेत्र आयाम है जहां अपने हितों के लिए संघर्ष करते हैं, नो डाउट इसके अंदर। राजनीतिक हमारे सार्वजनिक पब्लिक सेक्टर का एक ऐसा स्कोप होता है जहां पे हम अपने इंटरेस्ट के लिए, अपने नीड्स के लिए, अपने जरूरतों के लिए स्ट्रगल करते हैं। अरे करते हैं नहीं करते हैं? हम चाहते नहीं है कि हमें अच्छा जॉब मिले, हम चाहते नहीं कि हमें पाई अच्छा पैसा मिले, तो हम गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये स्ट्रगल तो होता है, काहे करते हैं? ताकि पैसा आए, पावर आए, शक्ति आए, इसलिए करते हैं हम। तो इस तरीके से हम आधुनिक पीरियड में क्या माना गया, ये सब आधुनिक पीरियड की बात कर रहे हैं हम, कि अब हमने क्या किया, अपने इंटरेस्ट को जोड़ दिया इसके अंदर। स्वार्थ पूर्ति का साधन है राजनीति, समझ में आया? राजनीति ने हमें एक लालची बना दिया, स्वार्थ पूर्ति, सेल्फीनेस कर दिया हमें। हम अपनी सेल्फीनेस को पूरा करने के लिए, बंदा सेल्फी है भाई, ये राजनीति कर रहा है, ये राजनीति कर रहा है, ऐसा बोलते नहीं है हम। पता है यहाँ पे क्या हुआ, राजनीति तो सही मुद्दे, अगर आप सही से देखोगे तो राजनीति का मतलब होता है समाज सेवा करना, लेकिन हुआ क्या, आप सब देख ही रहे हो। तो यहाँ पे क्लियर है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे बता रहे हैं, तो वस्तु और संसाधनों पे हम अपना दावा करने लग जाते हैं, गुड्स एंड सर्विस वगैरह पे हम कहते हैं ये हमारा है, ये तेरा है, ये हमारा है। जहाँ पे भी मेरा और तेरा की भावना आ गया दोस्तों, समझ पॉलिटिक्स आ गया वहां पे, समझे दोस्तों। इस तरीके से आपको यहाँ बताना होगा। और आगे चल के क्या हुआ, जहां पे भी मेरा तेरा की भावना आएगा, जहां पे मैं तू की भावना आएगी, वहां पे स्ट्रगल ऑफ पावर आ जाएगा, रिसोर्सेस पे हम अपनी अधिकार जमाएंगे, और इसी कारण से जन्म होता है अब स्ट्रगल का, अब होता है जन्म विवाद का, डिस्ट्रीब्यूट का, किसका, विवाद का, वाद विवाद, डिबेट का। इसी कारण से आज इतने सारे डिबेट देखने को मिलते हैं हमें, कभी वो लड़ रहा है, कभी वो लड़ रहा है। और अब तो दोस्तों समय मॉडर्न का आ गया है, तो अब धर्म आ जाएगा आपका, जहाँ पे वाद विवाद बहुत तेजी से बढ़ेगा आपका। अब भारत में देख लो यार, हिंदू मुसलमान के खिलाफ, मुसलमान हिंदू के खिलाफ, ना जाने क्या क्या षड्यंत्र रचते रहता है भाई। तो भारत में आज तक हुआ क्या है, है? धर्म के नाम पे कभी ये कभी वो, अरे सभी धर्मों से प्यार मोहब्बत करो तो क्या नहीं हो जाए यार। और साफ सीधी बात बताओ, ये नेता जो है ना, ये जनता को मूर्ख बनाते हैं, सच बता रहा हूँ दोस्तों। मुसलमान को हिंदू से, हिंदू से मुसलमान को इस तरह से करते हैं, अपनी पॉलिटिक्स तो चमकाते जाते हैं और जनता को मूर्ख बना के उनको लड़वा के। कौन कहता है कि अंग्रेजी ऐसा करते थे? अंग्रेजों के रूप में आज भी भारत के अंदर ऐसे कुछ नेता हैं जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को फॉलो करते हैं। तो इसलिए दोस्तों ये पॉलिटिक्स तो है आपका ये, ठीक है दोस्त। चलिए, तो ये सार्वजनिक यानी कि सार्वजनिक कार्यों में हाँ अपने हित को पूरा करते करते हम कहाँ पे आ जाते हैं, हम अपने मतलब कि इतना गिर जाते हैं, हमें पूरा लालच बन जाता है। उस इस पॉलिटिक्स को हम गंदी पॉलिटिक्स कह देते हैं, गंदी राजनीति कह देते हैं। क्यों? क्यों हमें अपनी स्वार्थ पूर्ति करना है, हमने इसको स्वार्थ पूर्ति में जोड़ दिया। लेकिन कहा जाए तो एक दुनिया या विजन जहां पे भी जहां पे भी लोग रहते हैं, चाहे जानवर हो, हमें उन सब के साथ सम्मानजनक रिस्पेक्टफुली व्यवहार करना चाहिए। यही हमें पॉलिटिक्स सिखाता है। लेकिन आज हमने इसकी डेफिनेशन को पूरी बदनाम कर रखा है, समझे दोस्त। चलिए, यहां तक क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं दोस्त। चलिए एक बार हम थोड़े इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों पे भी आते हैं। देखिए हमने क्या क्या देख लिया था यहाँ पे, आ, देखो यहाँ पे हमने देख लिया था पॉलिटिकल एनिमल कहते हैं हम। देखो हम ये देखा था with the rise of modernism the meaning of the word political also changed, thus the political term in classical Greece जो था आपका, है ना, ग्रीक जिसको कह रहे हैं हम, was related to the basic decision taken in relation to community matters, पूरी कम्युनिटी के साथ लिया जाता था। However to decide it is necessary to have the power to do so, कुछ करने की पावर ही है आपकी अब ये पॉलिटिक्स। तो if the entire community community जो आपकी पूरी है is involve in the decisions making process, then it becomes a belief that the collective power of the entire community in. कहा नहीं जाता है ऐसे कि जब भी कोई भी काम पूरी कम्युनिटी के साथ मिलकर किया जा रहा है तो समझ लो वो पूरी कम्युनिटी की पावर है जिसके कारण से वो डिसीजन मेकिंग लिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे तो पावर को जोड़ देने के कारण ये हुआ कि हमने पूरी कम्युनिटी की पावर को कह दिया कि ये पूरी कम्युनिटी कह रही है। अब यहाँ पे जब पूरी कम्युनिटी कह रही है तो लोग उसको मानेंगे। अब ये हुआ और पूरी पावर हमने यहाँ पे जब चुनाव वगैरह होने लग गए, इलेक्शन होने लग गए, तो हमारे पार्लियामेंट वगैरह यहाँ पे आने स्टार्ट हो गए। एनी डाउट? चलिए कोई दिक्कत यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं है ना? चलिए कोई भी दिक्कत नहीं है सभी को। पहले एक बार क्लास ले लीजिए फटाफट, थोड़ी सी और क्लास लगेगी है ना, थोड़ी सी देर और क्लास है ताकि उसके बाद हम अपना आगे कंटिन्यू करें कल की क्लास के लिए। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्या कह रहा है, political is the area और dimension of our public life where we fight और struggle to fulfil our interest. जब हम अपने इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए हम चीजों पे, रिसोर्सेज पे क्लेम्स करते हैं, अपना क्लेम करते हैं, अपने दावा करते हैं, तो यहाँ पे डिबेट का मुद्दा आता है, डिस्ट्रीब्यूट उठता है। तो ये आपको दोस्तों अभी मैंने समझाया, वो यहाँ पे डिफाइन किया गया है। क्लियर दोस्तों, कोई भी डाउट नहीं यहाँ पे। चलिए एंड अरस्तु वाला ही पॉइंट हो गया यहाँ पे दोस्तों हमारा, ये भी हो गया आधुनिक सिद्धांतकार। अब हम दोस्तों हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है, अरस्तु वाला पॉइंट आता है। चलिए ठीक है, चलिए कोई भी दिक्कत नहीं है। क्लास की जो टाइमिंग वो क्लास दस बजे खत्म हो जाएगी, ठीक है। क्लास ये दस बजे खत्म होगी, याद रहे।
ठीक है, ये क्लास टोटल दस बजे खत्म होगी, दस बजे तक कोई हिलना मत, मैं फिर से बता रहा हूँ, पूरे पढ़कर ही जाना है, अच्छे से समझा समझना है टॉपिक को, कहीं भूल मत जाना, ठीक है। Yes Kajal Verma ji, very good, Verma ji हो, क्या बात है, ठीक है। टॉपिक को अच्छे से समझो ना, बड़ा मजा आएगा समझने में। तो यहाँ तक ये हो गया। अब हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, अरस्तु ने अपनी प्रसिद्ध कृति, अरस्तु की मैंने बताया इसकी बुक है पॉलिटिक्स, जो कि 335 से 332 ईस्वी पूर्व में लिखी गई थी। कब? 335 से 332 ईस्वी पूर्व। ईस्वी पूर्व का मतलब क्या होता है? ईस्वी पूर्व मतलब है बिफोर, यानी कि जब ईसा मसीह का जब जन्म नहीं हुआ था उससे पहले का जो आपका पीरियड होता है, जब आपकी जो काउंटिंग पूरी उल्टी चल रही है यहाँ पे ना, देखो 335 का 332 आ रहा है, लेकिन ये काउंटिंग आगे है, लेकिन पढ़ने में ये उल्टी हो रही होती है, है ना। इस तर्क का खंडन किया था कि राजनीतिक संगठन के अंतर्गत राजनीतिक नेता की सत्ता दूसरी तरह की सत्ता से अलग होती है। ये क्या बता रहे हैं यहाँ पे इस पुस्तक के अंदर कि जो पॉलिटिक्स की जो पावर है ना वो अलग है, और उस बाकी जो और पावर वगैरह होता है वो अलग है। तो ऐसा नहीं होता। इन्होंने कह दिया कि सभी प्रकार की जो पावर्स होती है वो एक है। जैसे पॉलिटिक्स के अंदर नेताओं की सत्ता लोगों के लिए, घर के अंदर स्वामी जो होता है यानी पति स्वामी है और महिला उसकी दास है। एंड ये इस तरीके से बताते हैं, देखो पति पत्नी के ऊपर पति से जो सत्ता होती है, तो ये अलग नहीं, ये सब एक ही है। यानी कि जितने भी प्रकार की अथॉरिटी है ये सब एक है, ऐसा माना है किसने, अरस्तु ने अपनी बुक के अंदर। लेकिन मॉडर्न पीरियड के अंदर क्या है, ऐसा नहीं है। पॉलिटिक्स की सत्ता अलग है, परिवार या आपका ग्रुप वगैरह ये सब अलग होते हैं। गवर्नमेंट में सिर्फ वही अथॉरिटी आती है जो गवर्नमेंट खुद बनाए या गवर्नमेंट को अफेक्टेड करने के लिए बनाया जाए, जैसे कि एनजीओ वगैरह ये सब वगैरह आ जाती है, ठीक है, प्रेशर ग्रुप वगैरह आ जाते हैं, ये सब होते हैं, ठीक है। लेकिन अरिस्टोटल ने क्या कहा कि सभी अथॉरिटी, चाहे वो स्लेव्स की हो, है ना, यहाँ पे क्या कह रहे हैं देखो, दास के ऊपर स्वामी की सत्ता, गुलाम में नौकरों के ऊपर जो उनके मालिक हैं उनकी अथॉरिटी, एंड पत्नी के ऊपर उनके पति की अथॉरिटी, ये सब के सब एक ही है। क्यों? क्योंकि भाई स्वामी भी तो दास को चला ही रहा है, है कानून के लिए बना ही रहा है, और पति भी तो, यानी जो पत्नी है वो भी तो पति के गुलाम है, तो वही तो चला रहे हैं उनको। ये सब अरिस्टोटल कह रहा है भाई, है ना। ये पुस्तक मारो इसके कान पे, अपनी क्या समझा रहा है ये। नहीं चलिए दोस्तों क्या क्या है भाई इनका भाई मानना है, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा बुक के अंदर। तो इसी बात का खंडन किया आगे चल के किसने, है, इसके बाद का आगे चल के आलोचना किया, बे अरस्तु चल पागल, ऐसे थोड़ी होता है, है? एलन बोल ने, Alan Ball, Alan Ball, Alan Ball, Alan Ball ने क्या कहा, एलन बोल ने बुक लिख दी 1988 में। उस बुक का नाम था आधुनिक राजनीति और शासन, politics and government, modern politics and government, modern politics and government Alan Ball के द्वारा लिखी गई, और इसने इसकी क्रिटिसाइज कर दिया अरस्तु का। और आधुनिक राजनीति और शासन 1988 में आई। इसने क्या कहा, ऐसा नहीं है, ये कह रहे हैं ये बुढ़वा क्या अरस्तु, ऐसा थोड़ी कि सभी अथॉरिटी ये पॉलिटिक्स में ही आ जाएगी, नहीं, फैमिली की अथॉरिटी अलग है, सर्वेंट की और अपने आप जो ओनर्स हैं उनकी अथॉरिटी अलग है, ये ऐसा कहता है। और इसने दो डेफिनेशन दे दी, क्या तो उसने क्या कह दिया यहाँ पे कि राजनीतिक की जो डेफिनेशन है, अगर हम आम धारणा की जो जो आम लोग वगैरह हैं, अगर हम उनकी डेफिनेशन को अपना ले तो दो तरह की समस्या आ जाएगी, दो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। कैसे? पहला, अक्सर यह मान लिया जाएगा कि राजनीति का जो संबंध है वो सिर्फ सार्वजनिक क्षेत्र, पब्लिक सेक्टर, जैसे कि पार्लियामेंट से है, इलेक्शन से है, यहीं तक सीमित है बस। लोग जो नेता से है, जो नेता पार्लियामेंट में जाते हैं वहां पे भाषण होता है, वहां पे चिल्लाते हैं सब लोग, हम इलेक्शन में जाके वोट डालते हैं, सिर्फ वही है बस पॉलिटिक्स, और कुछ है ही नहीं। तो अगर आम लोगों को नजर में क्या है, रिक्शा चलाने वाला क्या कहेगा वो? आज तो लोग लोग सब जागरूक हैं, लेकिन जो बिल्कुल ही यार पढ़े लिखे नहीं है तो वो यही कहेंगे। आज तो वैसे सब लोग जागरूक हो गए, सब अवेयरनेस आ चुकी है, है ना। इस समय एलन बोल ऐसा कह रहे हैं। इसके बाद तो इस तरीके से इसका मानवीय क्षेत्र से कोई लेन देना है नहीं, यानी कि जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं, लोग हैं, इससे कोई लेना देना नहीं है, इसका सिर्फ पार्लियामेंट और इलेक्शन से लेना देना है। पहली प्रॉब्लम ये हो जाएगी अगर हम आम लोगों की डेफिनेशन को मान लिया हमने तो। दूसरा, इसमें यह खतरा होता है राजनीति को दलगत राजनीति के साथ मिला दिया जाता है। जैसे यानी कि इसका जो संबंध होता है वो सिर्फ सत्ता के लिए, मतलब अपने राज के लिए ही काम करना बस। राजनीति पॉलिटिकल पार्टी बनाओ, करप्शन करो, ब्लैक मनी कब्जा करो और जीत जाओ, उसके बाद जो पैसा मिलता है विकास करने के लिए उसको हड़प लो। है आज पॉलिटिकल के अंदर इसी के साथ हम जोड़ा जाता है। तो पॉलिटिक्स आज है पैसा लूटने का साधन बन जाएगा फिर तो दो डिफरेंस बन जाएगी अगर हमने आम लोगों को अपना लिया तो। जनता, चुनाव, यही सब पॉलिटिक्स है, प्लस और क्या है, राजनीतिक पार्टी बनाओ और चालबाजी, घिनना वगैरह, है ना, घिन करना, स्ट्रगल करना, प्रतिस्पर्धा करना, कंपटीशन करना, बस यहीं तक है। लेकिन नहीं दोस्तों, पॉलिटिक्स हर उस स्कोप के अंदर है, हर एक उस एरिया के अंदर है जहां पे डिसीजन मेकिंग होता है, और हर एक लाइफ के लिए, हर एक लाइफ के अच्छे जीवन के लिए जहां पे भी डिसीजन किया जाता है या जहां पे लॉज बनाए जाते हैं, वो सब के सब पॉलिटिक्स के दायरे में आते हैं, ये कहता है यहाँ पे। और सबकी अथॉरिटी एक नहीं है, अलग अलग अथॉरिटी है। गवर्नमेंट की अलग है, पब्लिक अलग है, प्राइवेट अलग है, सब अथॉरिटी अलग अलग होती है। जैसे कि अरस्तु ने कहा कि सब एक ही होती है, तो एलन बोल ने कहा चल ऐसा नहीं है। किसमें? मॉडर्न पॉलिटिक्स एंड गवर्नमेंट, आधुनिक क्रांति और शासन, 1988 में इसकी पुस्तक आई थी, 1988 में। ठीक है, क्लियर है यहाँ पे, कोई भी दिक्कत नहीं। चलिए, कोई भी डाउट नहीं है यहाँ तक। चलिए मैं आपसे कमेंट्स भी देखते जा रहा हूँ, आपको जैसे डाउट हो मुझे बता देना, ठीक है। आम आदमी राजनीति का अर्थ लगाते समय एक छोटे से अर्थ के बारे में सोचता है। मैंने आपको बताया ना कि आम आदमी क्या सोचेगा कि राजनीति सिर्फ यहीं तक है, राजनीति और कुछ ज्यादा नहीं है। और इसलिए राजनीति बोलेगा कि भाई विधायक, संसद, मंत्री, संतरी, ये सब के सब जो करते हैं वही राजनीति होता है, यही सोचेंगे भाई। लेकिन नहीं दोस्तों, राजनीति का मतलब होता है पब्लिक सेक्टर के लिए भलाई के लिए काम करना, सभी पब्लिक, सभी सार्वजनिक क्षेत्र, पब्लिक सेक्टर के लिए काम करना, ना कि हड़ताल, प्रदर्शन, आंसू गैस, आंसू गैस वगैरह, लाठी चार्ज वगैरह, जुलूस निकालना, हड़तालें करना, झूठे वादे करना, सिर्फ यही राजनीति नहीं होता। ये तो गंदी राजनीति होता है दोस्त। राजनीति होता है डिसीजन मेकिंग करना, लोगों की अच्छे जीवन की भलाई के लिए कानून बनाना, ऐसे लॉज बनाना जो लोगों को क्या करे, सोशल वेलफेयर कर ले, हेल्थ पे बनाओ, डिफेंस पे, एजुकेशन पे, सोशल वेलफेयर पे। तो इस तरीके से पॉलिटिक्स का यूज करो, समाज सेवा का साधन होता है आपका क्या, राजनीति। लेकिन आज इसको हमने घृणा के साथ जोड़ दिया, लेकिन आज हमने इसको क्या कर दिया, घृणा के साथ जोड़ दिया, और हम पॉलिटिक्स किस तरह के साथ बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये है आपका what is politics. What is politics दोस्तों टॉपिक को हमने कर दिया इनफ, बहुत है आपका what is politics. और एक चीज और बताना चाहता हूं मैं, what is politics पे मैं ऑलरेडी दो वीडियोस निकाल चुका हूं। What is politics पे ऑलरेडी दो वीडियोस आ चुकी हैं। पहली वीडियो ये आई है, पहली वीडियो ये आई है, यूट्यूब पे जाके सर्च करो what is politics by Manish Verma, या लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। दूसरी पार्ट ये आई है, पहले आपको ये वाली वीडियो देखनी है, देन आपको ये वाली वीडियो देखनी है। और इस वाले वीडियो में दोस्तों मैंने कंसेप्ट क्लियर कर ही दिया है, हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम में। आई होप आपको समझ में आ गया है आज के क्लास के अंदर जो जो हमने पढ़ा। यानी कि दोस्तों what is politics का जो ये टॉपिक है, what is politics, ये हमारा क्लियर हो गया है। Introduction to political science, an introduction to political science और what is politics, BA program, BA political science honours, दोनों ही जो बच्चे हैं उनके पास ये फ़र्स्ट चैप्टर होने वाला है, तो ये खत्म हो गया है। सेकंड जो हमारा चैप्टर होगा वो होगा what is political theory, theory वाला, ठीक है। जब भी नेक्स्ट क्लास हो, क्योंकि कल तो हम सीजेडीआई की क्लास लेने वाले हैं, कौन सी, constitutional government and democracy in India, वो वाली, यानी कॉन्स्टिट्यूशन वाली क्लास लेंगे हम, ठीक है। बाकी B.A Program जो बच्चे हैं उनके पास कॉन्स्टिट्यूशन सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन मैं आपसे ये कहूंगा कि जब मैं ऑनर्स वाले बच्चों को पढ़ाऊं तो भी आप पढ़ना, ताकि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में आपको जानकारी मिले। आगे चल के अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में बैठो तो आपको उसकी अच्छी खासी नॉलेज हो, ठीक है। तो यहाँ तक दोस्तों टॉपिक कंप्लीट है। आज की क्लास में दोस्तों इतना ही है, सबको आजादी मिल गई है। चलिए ठीक है दोस्तों, नो डाउट यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं। तो एंड जो जो टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन नहीं हुए फटाफट एक काम करना आप सभी को, टेली जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उसमें थोड़ा ज्वाइन हो जाना, और हिंदी और इंग्लिश के नोट्स की जो लिंक है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। ये जितने भी दोस्तों नोट्स है ये मेरे खुद मेरे द्वारा खुद लिखे गए हैं, ये सभी नोट्स हिंदी या इंग्लिश मीडियम में, जो कि बहुत ईजी है समझने में भी और एग्जाम्स में आपको इसी में से लिखना है, ठीक है दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं है।
अब वीडियो दोस्तों कंटिन्यू रहने वाली है, वीडियो कंटिन्यू कंटिन्यू रहेगी। क्लासेस रोजाना आठ बजे, आपको दोस्तों रोजाना आठ बजे रेडी रहना है, रोजाना आठ बजे रेडी रहना है। खाना पीना खा के, नहा धोहा के, जॉब से आके, सब कुछ पाँव वाँव धो के अपने बिस्तर में लेट जाना। ठंडा ज्यादा हो रहा है, ठीक है दोस्तों, ठंडी ज्यादा हो रही है भाई, ठंड में ठंड में कुछ और मत करना, घर में आके बैठ जाना और हम फिर क्लास लेंगे, अपना मजे से पढ़ाई करेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। नोट्स के लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, आप ऑर्डर कर सकते हो। साथ ही साथ एक बात और बताना चाहता हूं मैं, अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, जो लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज्वाइन कर लेना। इससे क्या होगा, जो भी अपडेट्स होगी मैं वहां पे बता दूंगा। कोई पर्सनल बात मुझसे पूछना चाहते हो तो मेरे Instagram का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, या Instagram पे दोस्तों जाए, मुझे सर्च करें Manish Verma एलपीए और मुझे आप फॉलो कर सकते हो, जहाँ पे मैं आपको जो भी मुझसे पूछना चाहते हो मैं वहाँ पे आपको बता दूंगा। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना, वीडियो वीडियो थोड़ा लाइक करना, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आप मिस ना करो। मिस कर दोगे तो मिसेस नहीं मिलेगी आपको, बहुत दिक्कत होगा मिसेस मिलने में। क्या है भाई, जब पढ़ लिख जाओगे, कुछ सफलता पालोगे तभी ना मिसेस आएगी भाई, समझे दोस्त। चलिए, I hope कि you will be understand my feeling. Please अगर आप समझ चुके हो तो लाल बटन दबा के कर देना थोड़ा सब्सक्राइब चैनल को, जल्दी चैनल को कर दो सब्सक्राइब। चलिए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो थोड़ा शेयर कर दो, लाइक करना बिल्कुल ना भूले। एक ही बात कहूंगा लास्ट में, मौज करो रोज करो, ना मिले तो घोज करो, ठीक है। चलिए दोस्तों, मजा आ गया इसी क्लास के अंदर, ऐसे मिलेंगे कल की क्लास के अंदर भी। जब तक के लिए दोस्तों बनाए रखें अपना प्यार। जय हिंद, जय भारत।
अलग बोलते।